हेलो, नमस्ते, सत श्री अकाल और स्वागत है आप सभी का Unacademy CLAT पे। मैं हूं एडवोकेट विजेंद्र सिंह चौधरी और ये वकील आपको आज पढ़ाने वाला है लीगल के कुछ पैतरे जो कि आपकी जिंदगी ही नहीं, आपके cuet pg और साथ के साथ अदर एग्जामिनेशन, चाहे वो एएमयू हो, चाहे वो JMI हो, चाहे वो CLAT हो, चाहे वो AILET हो या फिर जुडिशरी का एग्जाम ही क्यों ना हो, सब जगह काम आने वाला है। And one of the top questions, I trust on me, one of the best questions आपके लिए लेकर आ चुका हूं। साथ के साथ कॉन्सेप्ट भी यहां पे पढ़ने वाले हैं। ओके भैया, मोनाक, लीजा, मालिया, श्रेया, रुचि, सोनू, अथर्व, दीपालिका, अंजलि, शिवम, एवरीबॉडी, क्या बात है। अभय जी, Shruti, Atharv, Rahul, Ruchi, Kajal, Jaya, oh my God, Anjali, every check, let me have a check on it. I guess बच्चा सारा पहुंच चुका है। और सर mhcet का कुछ पैतरा बताइए ना सर। चलिए भैया बताएंगे, वो भी बताएंगे आप सभी को। आज का सेशन बड़ा ही जबरदस्त होने वाला है। सबसे पहले अपने सारे के सारे टेलीग्राम चैनल्स और अपने सारे के सारे व्हाट्सएप स्टेटस तुरंत के तुरंत इस वीडियो के लिंक के ऊपर जाइए, शेयर पे जाइए और सबको भेज दीजिए, सबको बुला लीजिए। घमासान युद्ध हो जाना चाहिए आज जबरदस्त। आपको बताऊंगा लॉ कैसे पढ़ा जाता है, उसके बारे में आज ये क्लास होने वाली है। साथ के साथ apart from this girls and boys, एक बात ध्यान रख लीजिएगा, कल आपके लिए जो है एक बड़ी ही बेहतरीन और क्लास आ रही है। सर मैंने सुबह से घर के सारे काम पूरे करके क्लास को लेने के लिए तैयार है। यही साधना जी जैसी साधना मुझे पढ़ाई के लिए सब में चाहिए, और अगर ये आप में आ गई ना बेटा, मैं कह रहा हूं झंडे गाड़ देंगे, मजा आ जाएगा। I am really good today, healthy and wise. रात को थोड़ा लेट सोया था लेकिन आज सुबह थोड़ा टाइम पे ही उठा हूं, तो काफी एनर्जेटिक फील कर रहा हूं। चलिए, हार एक सबक है जो खुद को सुधारने का मौका देती है। देखिए, मॉक में रिजल्ट नहीं आना, मेरे यहां पे क्वेश्चन का आंसर नहीं आना, ये एक हार है आपका, लेकिन ये एक सबक भी है आपके लिए कि आप कहां कमी छोड़ रहे हैं। जब मेरी क्लास खत्म करके जाएं आज, आज की क्लास, तब प्लीज एक छोटा सा नोट बना दीजिएगा कि मैं कौन-कौन से सेक्शन में कमजोर था, और बाकी तो मेरी तरफ से पूरी कोशिश रहेगी। आज मैं <coughs> आज मैं आपको सुप्रीम कोर्ट, कॉन्ट्रैक्ट और इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस यहां पे करा दूंगा, और उसके बाद में आप लोग जो है संतुष्टि से कह सकते हैं Legal Awareness में दिक्कत नहीं है। को भी अंतिम वार परचेज करना पड़ेगा क्या? मोनार्क जी नहीं, जो बच्चा हमारा प्लस का है उसे अंतिम वार की जरूरत नहीं है, उसको मैं ये सारा कंटेंट वैसे भी देने वाला हूं। ठीक है सर, जो आपने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताए थे अनअकैडमी से परचेज करने के लिए, एक्चुअली सर हम अफोर्ड तो नहीं कर सकते, आप इंपॉर्टेंट क्वेश्चन टेलीग्राम पे पीडीएफ प्रोवाइड कर सकते हैं। जानवी जी इसके बारे में आखिरी में बात करेंगे। And this is gonna be one of the most important class जो कि कल सुबह दस बजे है। भैया देखिए, मैंने तो कसम खा ली है, चाहे संडे हो या मंडे, हम तो रोज लगाएंगे दबा दब तरीके से प्रैक्टिस और हम करेंगे पूरी मेहनत। आप में से कितने लोग हैं जो मेरे साथ तैयार हैं कि सर संडे को भी हम रेस्ट नहीं लेने वाले, जब आप ही नहीं ले रहे तो हम क्यों लेंगे, हम आपके साथ में सुबह दस बजे शार्पली मिल जाएंगे sir. Tomorrow at ten A M sharply. भैया ये दस बजे आप जरूर पहुंच जाइएगा। क्यों? क्योंकि ये आपको बदल देगा, मैं सच बता रहा हूं। आपका कॉन्फिडेंस लेवल, आपका अटेम्प्ट रेशियो और आपने अब तक जो पढ़ा है उन सब के अंदर आपको बदलाव फील होगा इस एक क्लास के कारण। मैं आपको लिटरली बता रहा हूं, कंप्लीट वन ईयर के मैंने टॉप 365 क्वेश्चंस आप लोगों के लिए फाइंड आउट किए हैं और ये 365 क्वेश्चंस मैं आपको पूरे करवाऊंगा। That's my promise to you. बस आप अपना समय जो है वो बिल्कुल से यहां पे फिक्स कर लीजिएगा। लाइक का बटन दबाते हुए आगे बढ़ते हैं और आपको समझा दूं भैया, ये बड़ा ही इंपॉर्टेंट होगा। जो बच्चा अफोर्ड कर सकता है वो प्लीज इसे जरूर परचेज करे। It has been curated by myself, मैंने खुद देखे हैं। Mocks are of really good standards, बहुत ही अच्छे स्टैंडर्ड से बनाए गए हैं। विजय फाइव कोड यूज कीजिएगा and you can start your journey with us. ठीक है भाई, चलिए सबसे पहले the union judiciary that is Supreme Court. देखिए आपको मैं बता दूं, जब भी आप लॉ पढ़ेंगे तो सबसे पहला आपकी जिंदगी के अंदर कोई चीज पढ़ना है तो वो क्या है, that is your Supreme Court. तो सुप्रीम कोर्ट के बारे में आज मैं थोड़ा सा आपको डिटेल में समझा दूं एंड उसके बाद मैं आपको कॉन्ट्रैक्ट पढ़ाऊंगा और उसके बाद मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस कराऊंगा। तो प्लीज अगर आपने अपनी नोटबुक और अपना पेन नहीं निकाला है तो निकाल लीजिए भैया तुरंत से, ठीक है बेटा। लीगल से लगभग छह से सात क्वेश्चंस आ सकते हैं। क्यों? क्योंकि लीगल से सिर्फ ऐसे ही नहीं आएगा क्या सिर्फ लीगल आ गया। लीगल से आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट ये है कि लीगल के साथ के साथ आपको जो है बेटा करंट अफेयर भी पूछा जा सकता है, इसलिए छह से सात क्वेश्चंस मैं लेके चल रहा हूं, ठीक है। शांत हो जाओ सर, अब पिंक पिंक हाथ देखे सर दुख गया। <laughs> चलिए अगर अब आप तैयार हैं तो प्लीज क्विकली अपना अपना पेन और अपनी नोटबुक निकाल लीजिए, शुरू करता हूं। सबसे पहला बेटा आर्टिकल 200, सॉरी 124 से लेके आर्टिकल 147 जो है ये डील करता है आपके सुप्रीम कोर्ट से। देखिए सुप्रीम कोर्ट क्या है, हमारे देश का एपेक्स कोर्ट है, मतलब last law of the land के लिए अगर कोई आ, किसी कोई प्रोटेक्ट करता है तो वो कौन करता है, सुप्रीम कोर्ट करता है। Very importantly, so now part four under the part five as constitution. देखिए हमारा संविधान जो है 25 पार्ट्स के अंदर बटा हुआ है। When you talk about our constitution तो ये 25 पार्ट्स के अंदर बटा हुआ है और इसमें से पार्ट 5 जो है वो डील करता है किसके ऊपर बेटा, वो, वो डील करता है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के बारे में। किसके बारे में? कॉन्स्टिट्यूशन के बारे में। और ये बताता है कि भैया हमारे यहां पे संवैधानिक तरीके से एक हमारा क्या होना चाहिए, सुप्रीम कोर्ट होना चाहिए, पहली बात। दूसरी इंपॉर्टेंट बात, क्यों होता है सुप्रीम कोर्ट? सुप्रीम कोर्ट का मेन काम यह है कि भैया डेमोक्रेसी को ह्यूमन राइट्स को और जुडिशरी जो कि लेजिस्लेचर और एग्जीक्यूटिव से अलग हो, इसको सबसे बड़ी प्रोटेक्शन प्रोवाइड करता है हमारा सुप्रीम कोर्ट। ठीक है भाई। सर एक और भी खुशबू है क्या? अरे जितनी भी खुशबू है सभी लोग बैठ जाइए, अब जरा ध्यान से लिखते चलिएगा, जो इंपॉर्टेंट चीज बताता हूं आपको। देखिए जब हम बात करते हैं court of law of in India, तो आपका एपेक्स कोर्ट या फिर सुप्रीम कोर्ट, नहीं पी पाएंगे चाय, बिल्कुल नहीं, आप प्लीज ले जाइए, समय बिल्कुल नहीं है, बच्चा पूरा वेट कर रहा था हमारा। चलिए चलिए, एपेक्स कोर्ट है क्या आपका? सुप्रीम कोर्ट। और सुप्रीम कोर्ट के अंडर आते हैं आपके बेटा हाई कोर्ट, जो कि स्टेट लेवल पे होते हैं। कहां होते हैं बेटा? स्टेट लेवल पे होते हैं। और जब आप बात करते हैं हाई कोर्ट्स, तो हाई कोर्ट्स के अंदर आते हैं आपके क्या? सबऑर्डिनेट कोर्ट्स, जैसे कि आपके, अ, you know, a, magistrate courts हो गए, जैसे आपके डिस्ट्रिक्ट कोर्ट्स हो गए, आपके सिविल कोर्ट्स हो गए। ये सभी कोर्ट्स जो है बेटा किसके अंदर आते हैं? ये आपके सबऑर्डिनेट कोर्ट्स के अंदर आते हैं। ओ सर जी चाय टाइम पर नहीं आई। हाँ टाइम पर नहीं आई मतलब अब नहीं ले सकते हैं भैया, जब क्लास खत्म हो गई तो अब थोड़ी क्लास स्टार्ट के बाद में नहीं हो सकता भाई। चलिए अब बात करते हैं, कुछ यहां से सवाल बनेगा जरूर, यहां से सवाल बनेगा, इसको जरूर गौर से देखिएगा, ठीक है, इसको गौर से देखिएगा। एंड क्या है बेटा, फर्स्ट ऑफ ऑल बेटा रेगुलेशन एक्ट 1773 लिख लीजिए, लिख लीजिए प्लीज लिख लीजिए बेटा। Civil court and district courts are different thing. Civil court जो होता है वो बेसिकली सिविल मैटर्स देखता है और डिस्ट्रिक्ट कोर्ट जो है वो क्रिमिनल मैटर्स जो होते हैं उनको देखता है, ठीक है बेटा। चलिए now let us talk about regulating act 1773। यहां पे मैं आपको बताऊं तो बेटा सुप्रीम कोर्ट ऑफ जुडिकेचर जो है इसको सेटअप किया गया था कहां पे? कैलकाटा में इन 1773। ओके, नाउ इसके बाद में सुप्रीम कोर्ट जो है ये मद्रास एंड बॉम्बे सेटअप किया गया and that was done by mister King George three. देखिए ये आ, आपका, आ, you know, आ, हिस्ट्री का भी क्वेश्चन हो गया और ये आपका सुप्रीम कोर्ट की हिस्ट्री भी हो गया, तो इसीलिए मैंने ये एक पूरा स्लाइड जो है एड ऑन में ऐड किया था। क्यों? क्योंकि हिस्ट्री के क्वेश्चंस भी पूछता है आपका, आ, cuet pg, है ना, और आपका, आ, you know mhcet, दोनों ही हिस्ट्री के क्वेश्चन पूछते हैं, तो हिस्ट्री भी सॉल्व हो और वो जुडिशियल वे में हो। देखिए भैया पढ़ाने का यही तरीका है, मैं यहीं से आपको बता रहा हूं कि क्वेश्चन कहां पकड़ में आएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो इंडियन हाई कोर्ट एक्ट आया आपका कब बेटा? 1861 में, जिसने क्यूरेट किए क्या कि भैया बाहर बा, जितने भी हमारे स्टेट्स हैं अलग-अलग, पहले तो स्टेट्स नहीं हुआ करते थे, जब ब्रिटिशर्स थे तो प्रोविंसेस होती थी, तो इन प्रोविंसेस के अंदर अलग-अलग प्रोविंसेस के अंदर क्या किए गए, हाई कोर्ट्स को स्टैब्लिश किया गया, ठीक है। और यहां पे आपको पता होगा प्रेसिडेंसी टाउन्स और साथ के साथ में सदर अदालत जो है बेसिकली बाद में जो है एक तरीके से पंचायत के अंदर बदल गई ये सारी चीजें लेटर ऑन, बट स्टार्टिंग के अंदर जो है हमारे ब्रिटिशर्स ने इस तरीके से ही एस्टेब्लिशमेंट किया था। Now let us talk about कि Federal Court of India under governance of the India Act 1935।
देखिए पहले जब हम बात करते हैं हमारा देश जब आजाद हुआ, सर इसकी पीडीएफ ग्रुप में डालोगे ना, इसकी पीडीएफ आपको तभी मिल पाएगी जब स्टार्ट से लेके आखिरी तक बच्चा इसको देखेगा। और इसकी पीडीएफ का इंतजार ना करें, प्लीज नोट बनाते हुए चलिए, आपके पास समय कम है भाई। अब प्लीज मैं आपको प्लीज इस चीज के लिए स्ट्रिक्टली कह रहा हूं, बहुत ही स्ट्रिक्टली कह रहा हूं कि प्लीज आप अपने नोट्स बनाते हुए चलिएगा, ठीक है। ओके, नाउ अब बात करते हैं the federal court. Federal court जो है इसका जुरिडिक्शन क्या था बेटा? डिस्प्यूट्स बिटवीन द प्रोविंसेस, मतलब कोई भी दो स्टेट्स के बीच में, आज की स्टेट्स को अगर मैं बताऊं, जैसे सपोज कोई राजस्थान और मध्य प्रदेश के बीच में अगर कोई मतभेद हो गया तो उसे फेडरल कोर्ट जो है वो बेसिकली सॉल्व करता था। लेकिन अब फेडरल कोर्ट का हमारे यहां पे प्रोविजन नहीं है। Now we have Supreme Court, right. Now let us talk of, अब जब हमारी आजादी हो गई, आजादी हमको मिल गई उन्नीस सौ सैंतालीस के अंदर, उसके बाद में हमारे कोर्ट्स ऑफ लॉ जो है ये बदलाव हुए और सुप्रीम कोर्ट जो है संविधान के तहत दैट इज आर्टिकल 124 से लेके 127 के बीच में जो है हमारा infrastructure and the establishment of, uh, Supreme Court है, and till the article 147 you have all the details of the complete Supreme Court, जिसके तहत सुप्रीम कोर्ट को बनाया गया। लेकिन एक बहुत इंपॉर्टेंट बात है बेटा, क्या हमारा सुप्रीम कोर्ट आया किस तारीख को? देखिए सुप्रीम कोर्ट जो है हमारी फर्स्ट बेंच जो है, फर्स्ट बेंच 28 जनवरी 1950 को बैठी थी। कब बैठी थी लिख लीजिएगा। फर्स्ट टाइम हमारे सुप्रीम कोर्ट की सिटिंग कब हुई थी? 28 जनवरी 1950 को। बहुत इंपॉर्टेंट है यह सवाल, शायद आपके सामने 26 जनवरी 1950 आएगा और आप में से बहुत सारा बच्चा 26 जनवरी 1950 ही टिक करके आएगा। इस चीज का मुझे वादा है कि आप में से ज्यादा से ज्यादा बच्चा यहां पे टिक क्या करेगा बेटा, यहां पे टिक 26 जनवरी करेगा, क्यों? क्योंकि 26 जनवरी को हमारे सुप्रीम कोर्ट को जो है हमने फॉर्म किया था। छब्बीस जनवरी, 26 जनवरी 1950 को यह फॉर्म हुआ था, लेकिन हमारी फर्स्ट सिटिंग कब हुई है? 28 जनवरी 1950 को। अगर यहां तक की बात क्लियर है तो एक बार जरा लाइक का बटन दबा के तुरंत से एक बार जरा फायर बटन दबा दीजिए। सर कंफ्यूज हो जाएंगे, सर कंफ्यूज नहीं होना है। अरे कंफ्यूजन दूर करने के लिए तो भैया यहां पर आए हैं हम यार, कंफ्यूजन नहीं करना है, ठीक है। मतलब बेटा हमारा संविधान का गठन, मतलब हमारा संविधान जो है उसको हमने अडॉप्ट कर लिया था, इनेक्ट कर दिया था कितनी तारीख को? दैट इज 26 जनवरी 1950 को। इसका मतलब जो भी संवैधानिक व्यवस्थाएं हैं वो उसी दिन से लागू हैं। अब लेकिन हमारी पहली सिटिंग जो सुप्रीम कोर्ट की कब हुई, वो हुई हमारी 28 तारीख को, दो दिन बाद में, जब हमारा 26 जनवरी को हमने इसको, अ, इनेक्ट कर दिया, उसके दो दिन बाद में हमारी पहली सिटिंग हुई बेटा, ठीक है बेटा, ओके। हाँ बिल्कुल बेटा बिल्कुल, आप ये ध्यान रख लीजिएगा कि फर्स्ट सिटिंग जो है वो ट्वेंटी एट्थ ऑफ जनवरी को हुआ, ठीक है, ओके। चलिए अगली बात बात करते हैं एस्टेब्लिशमेंट की।
देखिए अब एस्टैब्लिशमेंट कब हुआ? दैट इज 26 जनवरी 1950 को। कब हुआ बेटा? हमारे संविधान के तहत हमारे सुप्रीम कोर्ट का एस्टैब्लिशमेंट कब हुआ? दैट इज 26 जनवरी 1950 को एज ए सुप्रीम कोर्ट। लेकिन अगर मैं बात करूं कि एज ए फेडरल कोर्ट अगर पूछ लिया जाए कि जो हमारा आज, अ, फेडरल कोर्ट है इसका एस्टैब्लिशमेंट कब हुआ, तो बेटा ये हुआ आपका 1 अक्टूबर 1937 को, जो कि हमारे गवर्नमेंट एक्ट 1935 के तहत जो है फेडरल कोर्ट्स का, अ, यू नो एस्टैब्लिशमेंट हुआ और सुप्रीम कोर्ट का एस्टैब्लिशमेंट हुआ आपका 26 जनवरी 1950 को। यहीं से आपको मैं कह रहा था कि आप लोग कंफ्यूज हो जाएंगे ना, ये कंफ्यूजन यहां से दूर कर दीजिएगा। सर थोड़ा धीरे चलो प्लीज, लिखने को टाइम लगा है थोड़ा। चलिए ठीक है, थोड़ा सा स्लो चलता हूं, एक्चुअली मेरी पढ़ाने की स्पीड थोड़ी सी, बेटा जो जब हमारा देश आजाद नहीं हुआ था उससे पहले जो आज सुप्रीम कोर्ट करता है यही काम फेडरल कोर्ट करता था as per the British India, ठीक है। जो कि जब हमारा संविधान लागू हो गया 26 जनवरी 1950 को, उसके बाद से फेडरल कोर्ट्स को हटा दिया गया और सुप्रीम कोर्ट के अंदर उनको बदल दिया गया, सुप्रीम कोर्ट बन गए, ठीक है। सो 26 जनवरी को एस्टैब्लिश हुआ और 28 जनवरी को पहली सिटिंग हुई थी, फर्स्ट सिटिंग, ठीक है बेटा। ये दो चीजें अलग-अलग हैं और इन दोनों को अलग-अलग ही रखिएगा। अगली बात करते हैं कि लोकेशन पूछी जा सकती है आपसे, तो कहां पर है बेटा हमारा सुप्रीम कोर्ट? न्यू दिल्ली में। एक सवाल यहां से पक्का मुझे ऐसा दिख रहा है कि अभी तक पूछा ही नहीं गया है, और वो क्या है बेटा? मोटो। प्लीज मोटे मोटे शब्दों में लिख लीजिएगा। मोटो है बेटा यतो धर्मस्य जय, यतो धर्मस्य जय, ये आपका मोटो है सुप्रीम कोर्ट का। मतलब where there is a dharma there will be a victory. Please लिख लीजिएगा, ये आपसे सवाल 100 टका पूछा जा सकता है एग्जामिनेशंस के अंदर, और यहां तक बच्चा पहुंचता ही नहीं है, इससे आगे पीछे की सारी कहानी पढ़ लेता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, कंपोजिशन मेथड की बात करता हूं। तो देखिए यहां पे कोलिजियम ऑफ सुप्रीम कोर्ट होता है जो कि बेसिकली तय करता है कि भैया सुप्रीम कोर्ट के अंदर किस तरीके से हमारे सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस बनेंगे, कौन इसके जजेस बनेंगे। लेकिन इसका बेसिकली कितने जजेस होंगे, बेसिकली हमारी जो बेंच है उसमें कितना कोरम होगा, ये कौन डिसाइड कर सकता है? ये कर सकता है सिर्फ और सिर्फ बेटा पार्लियामेंट। कौन कर सकता है बच्चे? Only and only parliament. आपको आंसर बताना है कि हमारे sir motto is Hindi sir, हाँ बेटा मोटो हिंदी में ही होगा बेटा। यतो धर्मोत्सता जया, मतलब जहां पे धर्म है वहां पे विजय जरूर होगी, ये हमारे सुप्रीम कोर्ट का मोटो है। प्लीज याद रखिएगा, सुप्रीम कोर्ट का मोटो है, आपको इधर उधर नहीं पूछना है। आपसे सवाल ये पूछता हूं कि आज के टाइम सुप्रीम कोर्ट के अंदर कितने जजेस हैं? How many जजेस are there right now in a Supreme Court of India? हमारे भारत के सुप्रीम कोर्ट के अंदर अभी कितने जजेस हैं? क्विकली आंसर दे दीजिए, क्विकली, एकदम स्पीड के अंदर। उसके बाद बताता हूं कि इसे अथोराइज कौन करता है। इसे अथोराइज करता है कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया।
और अगर मैं बात करूं जज की टर्म की तो बेटा यहां पे है पैंसठ साल। पैंसठ साल के बाद तो उन्हें जाना ही पड़ेगा, उन्हें जाना ही पड़ेगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ता हूं। बहुत बेहतरीन भैया, जबरदस्त। जिस बच्चे ने भी ये लिखा है 33 प्लस वन, वो बच्चा वो वाला बच्चा होगा जो मेरे साथ पढ़ रहा है। जितने बच्चे ने 33 प्लस वन लिखा है या फिर सीजीआई प्लस 33 लिखा है, वो बच्चा वो है जो मेरे साथ रेगुलर पढ़ रहा है। देखिए, याद करने के लिए तरीका 34 नहीं करना है, याद करने के लिए तरीका 33 प्लस वन करना है। क्यों करना है? क्योंकि 33 जजेस होंगे और एक चीफ जस्टिस होंगे। ठीक है बेटा, यह बहुत महत्वपूर्ण है कि किसी भी चीज को याद करने का तरीका जो है वो इस तरीके से ही बनाना होता है। ठीक है, अब बात करते हैं बेटा क्वालिफिकेशन की। भैया सुप्रीम कोर्ट के अंदर पहुंचना है, तुम सबको क्वालिफिकेशन चाहिए कि नहीं चाहिए? हाँ अभी बताते हैं जया जी, अभी बताते हैं, अभी बताते हैं बेटा। सो क्वालिफिकेशन कैसा होगा? क्वालिफिकेशन है कि इसेंशियल क्वालिफिकेशन एक सुप्रीम कोर्ट के लिए क्या होगा? पहला तो भैया आपको सिटीजन ऑफ इंडिया बनना है। आप सभी सिटीजन हैं, आप सभी सिटीजन हैं, आप सब बन सकते हैं। लेकिन क्या आप सिटीजन के साथ में you should have worked as a high court जज for a period of not less than five years, और they should have worked as high court advocate for a period of not less than ten years. बात समझ में आ गई भैया? मतलब जब आप अपनी वकालत पूरी कर लें, जब आप एक एडवोकेट बन जाएं, तो आपको या तो हाई कोर्ट का जज एज ए जज सर्व करना है पांच साल, पांच साल आप हाई कोर्ट के जज रहिए, उसके बाद आपको कॉलेजियम जो है वो बुला सकती है, या फिर आपने हाई कोर्ट के अंदर एज ए एडवोकेट दस साल प्रैक्टिस किया हो तो भी आपको सुप्रीम कोर्ट का जज बनाया जा सकता है। लेकिन, लेकिन ट्विस्ट कहां पर आता है? ट्विस्ट यहां पर आता है, ट्विस्ट आता है इस जगह पे। अगर आप एक एमिनेंट जूरिस्ट हैं या फिर किसके व्यू में, प्रेसिडेंट साहिबा के व्यू में, तो भी प्रेसिडेंट आपको रिकमेंड कर सकती हैं एज ए सुप्रीम कोर्ट जज। तो एग्जाम में अगर चौंतीस एंड थर्टी थ्री ऑप्शन आया तो कौन सा चूज करना है? अरे हंड्रेड परसेंट थर्टी फोर करना है भाई, क्योंकि thirty three plus one is equals to thirty four मेरे बच्चा। अगर आप क्वांट भी पढ़ रहे हैं ना साथ में, क्वांट भी पढ़ रहे हैं कि नहीं? नहीं बेटा, there is a motto of Supreme Court, there is a motto of Supreme Court, because Supreme Court आपका एक मात्र एपेक्स कोर्ट है पूरे इंडिया के अंदर। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं और समझते हैं कॉम्पोजिशन के बारे में। देखिए मेरी क्लास के अंदर आप सवाल करना ही छोड़ दीजिए। कुछ बच्चे हैं एमिनेंट, एमिनेंट जूरिस्ट का मतलब बेटा ऐसा कोई भी पर्सन जिसको लॉ के बारे में बहुत अच्छा ज्ञान हो, कोई जरूरी नहीं है कि वो एडवोकेट है या जज है या नहीं, लॉ का बहुत अच्छा ज्ञान है उसे, लॉ के अंदर वो विख्यात आदमी है, उसे भी हमारे सुप्रीम कोर्ट का जज बनाया जा सकता है। किसके द्वारा? किसके द्वारा? डायरेक्टली प्रेसिडेंट साहिबा के द्वारा। ठीक है, एक बच्चे ने पूछा सर कॉम्पोजिशन, देखिए कॉम्पोजिशन ये है आपका। अब कॉम्पोजिशन में क्या करते हैं, originally there was a provision in the That there will be chief justice and seven other जजेस। जब हमने शुरुआत, जब हमारा संविधान जब बना, नया नया हमारा सुप्रीम कोर्ट आया, तो हमारे पास में यही एक प्रोविजन था जिसके तहत सात जजेस प्लस एक चीफ जस्टिस। देखिए अब यहां पे भी इन्होंने ये नहीं कहा ना आठ जजेस, इन्होंने क्या कहा, chief justice and seven other जजेस, है ना। क्या मेर, मेरा पढ़ाने का समझाने का क्या तरीका है कि जब भी आप लॉ पढ़ रहे होंगे तो हमेशा इसी तरीके से लिखेंगे chief justice and seven other जजेस, ठीक है। वैसे आज लिखेंगे chief justice and thirty three other जजेस, ठीक है। Later on ten years later in 2019 supreme court का नंबर ऑफ जजेस का अमेंडमेंट आया बिल, जो कि 2019 में आया। और यहां से ये बिल कौन लेकर आया बेटा? ये बिल लेकर आया पार्लियामेंट। ये कौन लेकर आया? पार्लियामेंट लेकर आया। पार्लियामेंट को सुप्रीम कोर्ट ने रिकमेंड किया कि भैया हमारे पास जजेस की कमी है, हमें जजेस और चाहिए, तो जजेस को बढ़ा दिया गया। And the bill was passed and subsequently supreme court जज स्ट्रेंथ जो है वो 34 जजेस की बना दी गई, ठीक है। अब आपसे सवाल पूछा जा सकता है कि 34 जजेस जो हैं वो कौन से अमेंडमेंट बिल से बने हैं? Supreme court amendment bill act 2019। Please लिख लीजिए, लिख लीजिए, क्विकली लिख लीजिए इसको कि कौन से अमेंडमेंट के बाद से 34 जजेस जो हैं वो बना दिए गए, ठीक है। बेटा कंपोजिशन का मतलब कितने लोग हो सकते हैं, कंपोजिशन का मतलब सुप्रीम कोर्ट के अंदर कितने जजेस हो सकते हैं, ये कंपोजिशन मैं आपको यहां पे पढ़ा रहा हूं, ठीक है। सर ये तो लीगल स्टडीज में है सर, लीगल स्टडीज ही तो आपका Legal Awareness है बेटा, आपका लॉ ही तो Legal Awareness है, तभी तो मैंने कहा JMI एएमयू सभी बच्चों के लिए ये इंपॉर्टेंट होगा, ठीक है। चलिए आगे बात करता हूं जस्टिस धनंजय वाई चंद्रचूड़ साहब, जो कि हमारे क्या है, फिफ्टियथ चीफ जस्टिस है, इसलिए ये भी पूछे जा सकते हैं। और आपसे एक और सवाल पूछा जा सकता है कि फोर्टी नाइन्थ चीफ जस्टिस कौन थे। क्विकली आंसर दीजिए, क्विकली मुझे आंसर दीजिए कि फोर्टी नाइन्थ चीफ जस्टिस कौन थे। देखिए एक ही पेज के अंदर चार क्वेश्चन आपके सॉल्व हो गए, चार आपके लीगल के क्वेश्चन सॉल्व हो गए और कहानी में हो गए। मैं यही अगर क्वेश्चन आंसर पूछता आपसे तो शायद आपको टफ लगता, बट मैंने क्या किया, मैंने आपको एक कॉन्सेप्ट समझाने के साथ साथ जो है आपका क्वेश्चन भी क्लियर कर दिया, राइट। यू यू ललित साहब, उदय उमेश ललित साहब जो है वो हमारे, देखिए एक बच्चे ने रंजन गोगोई साहब दे दिया। देखिए अब यही कंफ्यूजन जो है ये आपको क्लियर करना है भाई, रंजन गोगोई साहब नहीं है, it is U U Lalit साहब। कौन है बेटा? यू यू ललित साहब। He was the, he was the forty ninth chief justice of India and fiftieth chief justice अभी ऑन गोइंग चीफ जस्टिस हमारे हैं। अब बताइए कि भैया आने वाले समय में first chief justice, women chief justice कौन बनने वाली है, पहली विमेन चीफ जस्टिस कौन बनने वाली है, ये मुझे क्विकली एक बार कमेंट बॉक्स में दे दीजिए। देखिए मैं आपका रिवीजन के साथ के साथ आपको लीगल पढ़ा रहा हूं, तो आपका रिवीजन भी होता रहेगा और साथ के साथ में आपका यहां से कॉन्सेप्ट भी क्लियर होता रहेगा, राइट। सो अब क्विकली मुझे ये बता दीजिए कि वो कौन सी है मैडम है जो कि अभी आने वाले समय में विमेन फर्स्ट चीफ जस्टिस बनेंगे। आज तक हमारी कोई भी चीफ जस्टिस विमेन नहीं बन पाई है, इस चीज का ध्यान रखिएगा।
क्विकली, अरे बताइए, भगवती बता रहे हैं आप यार, बताइए। पीवी नागारत्ना जी, बहुत बढ़िया। करेक्ट आंसर क्या है बेटा? PV Nagarathna ji, right. PV Nagarathna ji जो है ये हमारी पहली women chief justice of India बनने वाली हैं। अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं, अपॉइंटमेंट कैसे होगा? प्लीज नोट करते हुए चलना इन चीजों को, यह आपके लिए बड़ा ही महत्वपूर्ण होगा। देखिए रिमूवल, अपॉइंटमेंट दोनों ही चीजें बहुत इंपॉर्टेंट है जब बात करते हैं सुप्रीम कोर्ट की। तो देखिए आर्टिकल 124 ए जो है ये कहता है कि appointing authority of supreme court जज कौन होगा बेटा? प्रेसिडेंट। कौन होगा? प्रेसिडेंट। कौन अपॉइंट करेगा बेटा? प्रेसिडेंट अपॉइंट करेगा। करेगा कैसे? करेगा कैसे बेटा? करेगा थर्ड जज केस के द्वारा। कौन से जज केस के द्वारा? थर्ड जज केस के द्वारा। थर्ड जज केस जो है वो क्या कहता है? वो कहता है there should be a collegium. ठीक है, ये एक तरीके की डॉक्ट्रिन है। इसके बाद से कोलिजियम की फॉर्मेशन की गई और कोलिजियम के द्वारा क्या किया जाता है? कोलिजियम के द्वारा रिकमेंड किया जाता है। किसको रिकमेंड किया जाता है? किसको रिकमेंड किया जाता है? पार्लियामेंट के पास भेजा जाता है। ठीक है भाई, ओके। ये रिकमेंडेशन कि किसको सुप्रीम कोर्ट का जज बनाना है और किसको नहीं बनाना। फली नरीमन साहब, बहुत बढ़िया, शाबाश, शानदार, जबरदस्त। फली नरीमन साहब को याद कर लीजिएगा तो थर्ड जज केस भी याद रह जाएगा, right. We can remember that ना। फली नरीमन साहब जिनकी अभी मृत्यु हुई है, वही पर्सन थे जो कि खड़े हुए थे और जिन्होंने basically advocate association of you know India versus union of India के अंदर जो है ये कहा था कि भैया देखिए ये जो रिकमेंडेशन है ये सिर्फ कहने की बात नहीं है, सिर्फ एक रिकमेंडेशन नहीं है, ये एक तरीके से आपको ऑब्लाइज भी होना चाहिए, इसे मानना भी पड़ेगा। ठीक है, दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट। ठीक है भाई, सो नाउ अगर रिमूव कैसे किया जा सकता है? रिमूव अपॉइंट कौन कर रहा है बेटा? अपॉइंट कर रहे हैं आपको प्रेसिडेंट, तो रिमूव भी आपको कौन कर सकते हैं? ओनली प्रेसिडेंट ही कर सकते हैं। लेकिन कैसे कर सकते हैं? Only after an address by the parliament has been presented to him in the same session for such removal. पहला तो ये कि भैया पार्लियामेंट के अंदर जो है इनके रिमूवल के बारे में बताना पड़ेगा कि रिमूव किया जा रहा है। इसके बाद आपको स्पेशल मेजोरिटी से जो है, स्पेशल मेजोरिटी से जो है पार्लियामेंट में पास करवाना होगा कि इनको रिमूव कर दीजिए। इनको रिमूव करने के लिए पार्लियामेंट के अंदर आपको क्या करना पड़ेगा? स्पेशल मेजोरिटी चाहिए एंड प्रूव्ड मिसबिहेवियर और इनकैपेसिटी अगर होता है। ठीक है, so now address must be supported by special majority of two third of the each house of the parliament. Please ये लिख लीजिएगा, क्या यहां पे सिंपल मेजोरिटी के साथ होता है या स्पेशल मेजोरिटी? तो याद रखिएगा सिंपल मेजोरिटी होती है। आ, थर्ड जज केस किसी ने पूछ लिया क्या? देखिए थर्ड जज केस क्या है बेटा? थर्ड जज केस के अंदर यह कहा गया कि बेटा चार सीनियर जितने भी टॉप सीनियर जितने भी जजेस होंगे सुप्रीम कोर्ट के वो, और एक हमारे चीफ जस्टिस, ये पाँच जने मिलके जो है रिकमेंड करते हैं। पहले क्या होता था, पहले सिर्फ और सिर्फ चीफ जस्टिस रिकमेंड करते थे। लेटर ऑन ऐसा कहा गया कि अकेले चीफ जस्टिस का ही व्यू नहीं होना चाहिए, अदर जजेस का भी व्यू होना चाहिए, जो कि सेकंड जज केस है। थर्ड जज केस के अंदर ये आया कि फोर सीनियर मोस्ट जजेस होने चाहिए और that is very important, that is chief justice. ये पाँच जने मिलकर रिकमेंडेशंस देने वाले हैं। अगर यहाँ तक बात क्लियर है तो एक फायर का बटन दबाइए भैया क्विकली। आपको अपॉइंटमेंट और रिमूवल दोनों चीज समझा दी है मैंने, राइट। और एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज क्या है, वो ये है कि बेटा सुप्रीम कोर्ट के जजेस के रिमूवल को भी एक टर्म दिया जाता है, एंड that is impeachment. हालाँकि ये टर्म गलत है, ये मेरा ऐसा मानना है कि ये टर्म नहीं यूज होनी चाहिए, because impeachment उसके लिए किया जा सकता है जिसे कभी कोई अपॉइंट ही नहीं करता हो। हमारे संवैधानिक ढांचे के अंदर ऐसी कौन सी अथॉरिटी है जिसको अपॉइंट नहीं किया जाता? जल्दी से बताइए, ऐसी कौन सी हमारे देश में ऐसी कौन सी अथॉरिटी है हमारे देश में जिसे अपॉइंट नहीं किया जा सकता? क्विकली गाइस। बेटा स्पेशल मेजोरिटी के अंदर क्या होता है, आपको टू थर्ड मेजोरिटी चाहिए होती है। देखिए अब मैं वो पॉलिटी का, पॉलिटी का जो, अ, कॉन्सेप्ट है उसको हम यहाँ पे नहीं लेंगे बिकॉज टाइम बहुत हो जाएगा। अभी मुझे जो है बेटा प्योरली जो है Legal Awareness के ऊपर लेके चलना है, प्लीज अंडरस्टैंड करिए, ठीक है। यस, नहीं बेटा, गवर्नर के अपॉइंटमेंट भी प्रेसिडेंट कर रहे हैं बेटा, नहीं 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 नहीं, गलत कह दिया आपने। गवर्नर जो है ये हमारा सरकार की तरफ से अपॉइंट किया गया है, है ना। देखिए सिर्फ एक ही पोजीशन है हमारे भारत देश के अंदर, and that is none other than president. कौन है बेटा? प्रेसिडेंट। प्रेसिडेंट को कोई भी अपॉइंट नहीं करता है, प्रेसिडेंट सबको अपॉइंट करते हैं, चाहे देश का प्रधानमंत्री हो, चाहे देश का सुप्रीम कोर्ट का चीफ जस्टिस है, कोई भी हो, इन्हें अपॉइंट करने की अथॉरिटी किसके पास है बच्चा? प्रेसिडेंट के पास। लेकिन प्रेसिडेंट को कोई भी अपॉइंट नहीं करता है। अगर बात समझ में आई तो एक लाइक का बटन दबाइए, आगे बढ़ता हूँ। नेक्स्ट स्लाइड पे आते हैं और बात करते हैं ज्यूरिसडिक्शन। बेटा इसे जिंदगी भर याद रख लेना, आपको हमेशा काम आएगा, हमेशा काम आएगा। एक छोटा सा लाइक का बटन दबा के आगे बढ़ेंगे तो मजा आएगा, ठीक है। यस, प्रेसिडेंट का बेसिकली इनडायरेक्ट इलेक्शन होता है, बैलेट इलेक्शन होता है, बैलेट के थ्रू जो है इनको इलेक्ट किया जाता है, ठीक है। चलिए अब बात करते हैं ओरिजिनल ज्यूरिसडिक्शन की। सबसे पहला तो देखिए सुप्रीम कोर्ट का जो है ये basically government of India one और मोर स्टेट्स के बीच में अगर कोई भी डिस्प्यूट हुआ, सपोज फॉर एन एग्जांपल हमारी यूनियन ऑफ इंडिया जो है इसका किसी भी स्टेट के साथ डिस्प्यूट है, सपोज आपका स्टेट ले लेते हैं हम स्टेट ऑफ बिहार, अभी हाल फिलहाल तो बिहार के साथ नहीं हो रहा होगा, अभी तो बिहार के साथ बिल्कुल भी समस्या नहीं चल रहा होगा, लेकिन अगर होता तो ये केस कहां जाएगा बेटा? ये under the article 131, as per the article 131 original jurisdiction of Supreme Court, ये जाएगा डायरेक्टली सुप्रीम कोर्ट में केस। अगली बात करते हैं, between the government of India and any state of states और one side and one more than other states on the others. मतलब जैसे कि सपोज फॉर एन एग्जांपल मैं बात करता हूं आ, आ, हमारे कर्नाटका और हमारे you know state Tamil Nadu की, जहां पे कावेरी रिवर का डिस्प्यूट है, तो अब दो स्टेट हो गए ना, और यहीं पे अगर यूनियन ऑफ इंडिया भी अगर इसमें घुस जाए, ठीक है, उसके अगेंस्ट भी हो, तो अब यहां पे दो स्टेट्स हो गए, तो यहां पे लिखा जाएगा कर्नाटका एंड अदर्स, है ना। सो ये भी कहां पर जाएगा, ये भी सुप्रीम कोर्ट के अंदर जाएगा as per the original jurisdiction. Original jurisdiction का मतलब क्या है? ओरिजिनल ज्यूरिसडिक्शन का मतलब ये होता है बेटा कि इस, इस मैटर में, इन सभी मैटर्स के अंदर और कोई भी नहीं आ सकता। इन मैटर्स के अंदर किसी के पास भी ज्यूरिसडिक्शन नहीं है, सिर्फ और सिर्फ सुप्रीम कोर्ट के पास है। बात समझ में आया? ठीक है, बिल्कुल बेटा, सुप्रीम कोर्ट के सभी जजेस का, I am not talking about chief justice, all the जजेस का रिमूवल ओनली एंड ओनली एक ही तरीके से हो सकता है, दैट इज स्पेशल मेजोरिटी से। ठीक है, और स्पेशल मेजोरिटी का मतलब ये होता है बेटा कि आपको दोनों ही हाउसेस के अंदर, lower house and upper house, Rajya Sabha and Lok Sabha, दोनों के अंदर आपको टू थर्ड मेजोरिटी चाहिए बेटा। ठीक है, चलिए आगे बात करते हैं एपिलेट ज्यूरिसडिक्शन। अब एपिलेट ज्यूरिसडिक्शन का मतलब क्या हुआ बेटा? एपिलेट ज्यूरिसडिक्शन का मतलब सिंपल सा है, सीधा सा है, एंड दैट इज अपील। देखिए आपका केस कहां गया? आपका केस गया लोअर कोर्ट के अंदर। कहां गया बेटा? आपका केस था कहां पर बेटा? डिस्ट्रिक्ट कोर्ट के अंदर। बात समझिएगा, यहां पे मेरे साथ में तनुजा है और शिफा चौधरी है, इनके बीच में एक केस है जो कि बेसिकली कहां पर है, वो है आपका सिविल कोर्ट के अंदर। सिविल कोर्ट के अंदर अगर आपको डिसीजन नहीं मिला, अगर आपको आपके फेवर में डिसीजन नहीं मिला, सपोज डिसीजन डॉली जी के फेवर में चला गया, तो डॉली जी जो है उनके सामने कौन थी? शिफा है। तो शिफा क्या करेंगी, इस केस को लेकर जाएंगी हाई कोर्ट में। कहां लेकर जाएंगी? हाई कोर्ट में। और अगर हाई कोर्ट जो है वो आपकी अपील को इंटरटेन ही नहीं करता है, वो कहता है कि नहीं एकदम डिसीजन सही है, कोई दिक्कत नहीं है, एकदम साफ सुथरा है, कोई दिक्कत नहीं है, तो अब हाई कोर्ट से आप कहां जा सकते हैं बेटा? आप सुप्रीम कोर्ट जा सकते हैं। क्या आप सुप्रीम कोर्ट के बाद में क्या आप इंग्लैंड जा सकते हैं, या फिर आप अमेरिका जा सकते हैं, या फिर आप यूएन जा सकते हैं क्या? अगर सुप्रीम कोर्ट ने कोई डिसीजन दे दिया, उसके बाद क्या आप यूनाइटेड नेशंस में जाके या फिर अमेरिका जाके या फिर यूके जाके अपील कर सकते हैं क्या? Can you do the appeal? क्या आप, क्या आपको अगर कोई सुप्रीम कोर्ट ने डिसीजन दिया, क्या उसके बाद आप यूएन में जाके कह सकते हैं कि मैं, मैं डॉली ये कहना चाहती हूं कि मेरे साथ गलत हुआ है, सुप्रीम कोर्ट ने भी मेरी बात नहीं सुनी? तो आप सुन लीजिए, क्या सुनेगा? कभी नहीं सुनेगा। बिकॉज हमारा जो सुप्रीम कोर्ट है ये हमारा एपेक्स कोर्ट है, सबसे हाईएस्ट कोर्ट हमारे देश का क्या है? That is supreme court. चलिए, सो अपील में क्या होगा? बेसिकली कॉन्स्टिट्यूशनल हो सकती है and that is basically civil and criminal हो सकती है। ठीक है, दो तीन तरीके की अपील्स जो हैं वो यहां पर आती हैं। जैसे कि सपोज फॉर एन एग्जांपल आपका कोई फंडामेंटल राइट है जो कि इन्फ्रिंज हो गया, आपका कोई फंडामेंटल राइट जो है वो इन्फ्रिंज हो गया और आप चले गए कहां पर बेटा? हाई कोर्ट, और हाई कोर्ट ने जो है आपको डिसीजन नहीं दिया, तो आप इसकी अपील कर सकते हैं कहां पर बेटा? आप अपने सुप्रीम कोर्ट में। या फिर आपका कोई सिविल मैटर है या फिर आपका कोई क्रिमिनल मैटर है, इन तीनों के अंदर ही आप कहां जा सकते हैं? आप सुप्रीम कोर्ट जा सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं, एडवाइजरी ज्यूरिसडिक्शन। यार ये बड़ी ही प्यारी सी चीज है, एडवाइजरी जुरिस्डिक्शन है क्या? तो एडवाइजरी जुरिस्डिक्शन है if the president seeks advice, मतलब अगर कोई भी कानून आता है तो देखिए कानून को आखिरी एसेंट कौन देता है? कौन एसेंट देता है भाई? कानून को एसेंट देते हैं हमारे प्रेसिडेंट साहब। कौन देते हैं बेटा? प्रेसिडेंट साहब। तो अगर प्रेसिडेंट साहब को लगता है कि कोई कानून आया है जिस कानून में किसी प्रकार की कोई त्रुटि हो सकती है, कोई समस्या हो सकती है, तो इसके लिए क्या कर सकते हैं प्रेसिडेंट? सुप्रीम कोर्ट से एडवाइस ले सकते हैं। लेकिन एक बहुत इंपॉर्टेंट है, किस चीज में ले सकते हैं? एनी क्वेश्चन ऑफ लॉ, कि क्या इसमें सही है, लॉ एकदम सही है, क्या ये संविधान के लिए एकदम दायरे में है, है या नहीं है, ये सारी चीजें। साथ के साथ में nature and such public importance कि भैया क्या ये हमारे देश के अंदर अगर हम लागू कर दें तो सही होगा कि नहीं होगा, इन सब का एडवाइस ये ले सकते हैं। ठीक है, ओके। नाउ क्या ये ओपिनियन होगा या फिर ये एडवाइजरी होगी, मतलब ये क्या उन पे लागू ही होगा? नहीं बेटा, ये एक तरीके का ओपिनियन है, प्रेसिडेंट साहब इसको माने या ना माने उनके ऊपर डिपेंड करता है। बात समझ में आई भाई? अब बात करते हैं रिट ज्यूरिसडिक्शन। इसे बेटा दिमाग में छाप लेना, दिमाग में छाप लेना, ठीक है। क्या है रिट ज्यूरिसडिक्शन का मतलब है आपके पास में फंडामेंटल राइट्स हैं भैया, जितने भी फंडामेंटल राइट्स आपके पास में हैं, इन फंडामेंटल राइट्स को अगर कोई भी इन्फ्रिंज करता है तो उस सिचुएशन में आपके फंडामेंटल राइट्स जो हैं उसको प्रोटेक्ट करने के लिए आप कहां जा सकते हैं बेटा? सुप्रीम कोर्ट जा सकते हैं अंडर आर्टिकल 32। और आर्टिकल 32 खुद एक फंडामेंटल राइट है। बात समझ रहे हो? दो चीजें हैं यहां से, क्या है बेटा? बेसिकली आर्टिकल 32 जो खुद एक फंडामेंटल है, फंडामेंटल राइट है, वो क्या कहता है कि मैं, मैं आर्टिकल 32 जो कि एक कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडी प्रोवाइड करने के लिए बना हूं, अगर आपका कोई फंडामेंटल राइट इन्फ्रिंज होता है तो मेरे पास आइए। किसके पास आइए? मेरे पास आइए, राइट बेटा। 226 है बेटा कल्याणी जी, दैट इज 226 बेटा, ठीक है बच्चे। Now every individual has right to move to Supreme Court, ठीक है, डायरेक्टली जा सकता है on appropriate proceedings for enforcement of fundamental rights. लेकिन सर आप एक बात बताइए कि आपका फंडामेंटल राइट इन्फ्रिंज हो गया तो क्या आप सीधे सुप्रीम कोर्ट जाएंगे या फिर आप पहले हाई कोर्ट जाएंगे? बताइए जरा क्विकली गाइस, एक बार मुझे ये बताइए कि आपका अगर कोई भी फंडामेंटल राइट, अगर आपका फंडामेंटल राइट इन्फ्रिंज हो जाता है तो आप डायरेक्टली सुप्रीम कोर्ट जाएंगे या फिर आप हाई कोर्ट जाएंगे? क्योंकि दोनों के पास ही जो है पावर है कि आपको जो है बेसिकली रेमेडी प्रोवाइड करने की, that is your fundamental rights को प्रोटेक्ट करने की। देखिए आपको सुप्रीम कोर्ट जाने से तो कोई नहीं रोक सकता, क्यों? क्योंकि वो आपका फंडामेंटल राइट है। क्या है वो? आपका फंडामेंटल राइट है। लेकिन जब हम बात करते हैं प्रोसीजर की, तो प्रोसीजर क्या है? प्रोसीजर ये कहता है कि पहले आपको हाई कोर्ट जाना चाहिए।
अगर हाई कोर्ट ने आपकी एप्लीकेशन के ऊपर काम नहीं किया तो इस एप्लीकेशन के साथ में आप सुप्रीम कोर्ट जा सकते हैं कि हमारी हाई कोर्ट में सुनी नहीं गई। क्यों? क्यों? क्योंकि हमारा फंडामेंटल राइट है, आपको तो सुनना ही पड़ेगा। सुप्रीम कोर्ट के पास तो कोई ऑप्शन ही नहीं है, सुप्रीम कोर्ट तो कोई ऑप्शन ही नहीं है, तो ये तो फंडामेंटल राइट है, तो आप डायरेक्टली सुप्रीम कोर्ट भी जा सकते हैं, बशर्त प्रोसीजर ये कहता है कि पहले आपको हाई कोर्ट जाना चाहिए। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं बेटा। इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट के बारे में बात करूंगा आज, आपको जिंदगी में कभी नहीं भूलोगे, कॉन्ट्रैक्ट पढ़ा दूंगा। जरा पहले मैं देख लूं जरा लाइक कितना हुआ है और कितना बच्चा है जो तैयार है भैया। पहले तो ये बताओ कि भैया मजा आ रहा है कि नहीं आ रहा पढ़ने में। Let me know that 250 people are there and 250 likes are there. ऐसा तो नहीं हो सकता, क्यों? क्योंकि 250 300 ही नहीं, 300 के ऊपर भी गया था, है ना। कहां पर अवेलेबल है आपकी बेटा? आपको कहीं पे भी मेरी लीगल की पढ़ने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी, आपको सिर्फ एक ये लीगल marathon पढ़ लेना बहुत है, इनफ, मोर देन इनफ है आपके लिए। ठीक है, चलिए तो शुरुआत करते हैं इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट की। और जैसे आप लोगों ने फायर लगाई दिया है तो मेरे को ये तो समझ में आ गया कि आप लोग तैयार तो हैं, आप लोग तैयार तो हो चुके हैं। Let me do one thing, हम यहां से लेकर आते हैं आपके लिए लीगल की marathon. चलिए चलिए अब शुरू करते हैं आपके लिए, that is contract. देखिए कॉन्ट्रैक्ट क्या कहता है, अब कॉन्ट्रैक्ट क्या होता है बहुत प्यार से समझाऊंगा, एकदम सिंपल तरीके से। बिल्कुल विकास जी, आप सुप्रीम कोर्ट डायरेक्टली जा सकते हैं। ठीक है बेटा, high court and supreme court के रिट्स में डिफरेंस क्या है? बेटा कोई डिफरेंस नहीं है, दोनों ही जगह आप रिट लगा सकते हैं। फर्क इतना है कि बेटा बेसिकली हाई कोर्ट के पास जो है डिस्क्रिशनरी पावर है कि वो आपकी रिट को ले या ना ले, लेकिन हाई सुप्रीम कोर्ट के पास में डिस्क्रिशनरी पावर नहीं है, because ये आपका एक कॉन्स्टिट्यूशनल राइट है, आपका सॉरी फंडामेंटल राइट है। आर्टिकल 32 is your fundamental right, तो सुप्रीम कोर्ट आपको मना नहीं कर सकता है। ठीक है, ओके। चलिए सबसे पहले पढ़ते हैं आपको basic principles of the contract, उसके बाद पढ़ेंगे आइडेंटिटी, उसके बाद पढ़ेंगे बेलमेंट और उसके बाद पढ़ेंगे एजेंसी। ये चार चीजें पढ़ ली, आपका यहां से कोई भी सवाल आया आप आराम से कर देंगे। बेटा डिस्ट्रिक्ट कोर्ट क्यों जाएंगे, आप कैसी बात कर रहे हैं बेटा? डिस्ट्रिक्ट कोर्ट के पास पावर ही नहीं है, उसके पास में रिट की पावर ही नहीं है, रिट की पावर ही सिर्फ हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट के पास है मेरे लाल। ठीक है, चलिए सो सबसे पहली चीज क्या होती है, देखिए आपको मैं बताऊं, कॉन्ट्रैक्ट का मतलब ये नहीं है कि टाटा ने जो है वो एप्पल का जो है बेसिकली अपना एक जो है जगह खरीद लिया और उसके ऊपर अब जो है टाटा जो है वो बनाने वाला है। नहीं, आप में से कितने लोग हैं जो सब्जी खरीदने जाते हैं? How many of you go to market to buy a sabzi? या फिर आप में से कितने बच्चे ऐसे हैं जो कि मार्केट कभी गए हैं और बाइक खरीद के लाए हैं, या फिर साइकिल खरीद के लाए हैं, या फिर कुछ भी नहीं तो कम से कम एक चप्पल तो खरीदी ही होगी। कौन है ऐसे बच्चे? ऐसा एक बच्चा नहीं होगा जिसने ऐसा नहीं किया होगा, है ना। सो जब आप सब्जी वाले के पास जाते हैं तो आप सब्जी वाले को क्या कहते हैं? आप सब्जी वाले को क्या कहते हैं कि भैया मुझे चार किलो, मुझे चार किलो, मुझे चार केजी आलू दे दो।
और दो केजी कांदा भी दे दो। क्या कहा आपने? दो केजी आलू दे दो और दो केजी कांदा दे दो। अब दो, अब ये जब आप बोलोगे दुकानदार को तो दुकान कहेगा, दुकानदार कहेगा चार केजी आलू का मतलब हमको पैसा देना पड़ेगा आपको कितना बेटा, दो सौ, और दो केजी कांदा का आपको देना पड़ेगा सौ। ठीक है भाई, ये क्या हुआ? पहले तो आपने प्रपोजल दिया, क्या प्रपोजल था आपका? आपने ऑफर क्या किया कि चार केजी आलू दे दो, और उसने कहा चार केजी का आप मेरे को दो सौ रुपया दे दो। अब बात यहीं से पूरा कॉन्ट्रैक्ट शुरू हुआ। आपने बोला, ये देखिए ये क्या है, ये आपका ऑफर, और ये इन्होंने क्या किया बेटा, आपके ऑफर को काउंटर कर दिया, उसका पैसा बता दिया ऑफर का, प्रपोजल का, कि भैया इतना पैसा लगेगा। ठीक है, अब आपने कहा सॉरी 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 दो सौ नहीं दूंगी, क्योंकि अपने, मैंने तो मेरी मम्मी को, आ, मेरी बीवी को, दोनों को शॉपिंग करते देखा है, ये तो बड़ी जबरदस्त नेगोशिएशंस जो है वो कर लेती हैं। बोले क्या बात कर रहे हो, पिछला ठेले वाला तो भैया इसको डेढ़ सौ में दे रहा था, पिछला ठेला वाला ही इसको डेढ़ सौ में दे रहा था, ठीक है बहन जी ऐसा करिए आप एक सौ पचपन दे दीजिए, और एक सौ पचपन में खरीद लिया। तो ये भी एक कॉन्ट्रैक्ट है, ये भी एक कॉन्ट्रैक्ट है। क्यों क्यों क्यों? क्योंकि यहां पे बेटा देखो तीन चीजें इंपॉर्टेंट थी। पहला ऑफर, मैंने ऑफर किया एक सौ पचास रुपया, दुकानदार ने यस किया और मुझे क्या दिया, माल दिया। तो अब यहां पे कंसिडरेशन भी हो गई। कंसिडरेशन क्या है, दुकानदार के लिए डेढ़ सौ रुपया और मेरे लिए क्या है, मेरे लिए है बेटा चार किलो आलू और दो किलो कांदा, ये मेरे लिए कंसिडरेशन है। और दुकानदार के लिए डेढ़ सौ रुपया। मेरी मम्मी लेने गई थी जिनकी उम्र क्या है, अठारह साल प्लस है, मतलब कॉम्पिटेंट पर्सन है। तो मतलब क्या हो गया, यहां पे किसी प्रकार का कोई फर्जीवाड़ा नहीं, कॉन्ट्रैक्ट तैयार हो गया भैया। ठीक है, सो प्रपोजल क्या होता है, प्रपोजल का मतलब होता है जब एक पर्सन, कोई भी एक पर्सन सिग्निफाई करता है अनदर को, अपनी इच्छा जाहिर करता है टू डू और to abstain from doing anything. मुझे कांदा बेचना है, मुझे खरीदना है, मुझे नहीं बेचना है, इसके लिए आप अपनी फीलिंग जाहिर कर रहे हो और उसे प्रपोजल कहा जाता है। Offer plus acceptance is equals to promise plus legal enforcement is equals to contract. If I am not wrong, you are not at, at all wrong, you are correct, एकदम करेक्ट है भैया। चलिए अब प्रॉमिस क्या होता है? अब प्रॉमिस का मतलब बहुत सिंपल है, जब आपने किसी को ऑफर दिया और उसने एक्सेप्ट कर लिया, ठीक है भैया, मैंने यहां पे कोई एक बच्चा है जो मेरी गाड़ी खरीदना चाहता है, कोई बच्चा है जो गाड़ी खरीदना चाहता है, मैं उसके साथ में जो है कांटेक्ट करने वाला हूं। अभी आपको समझाऊंगा कि प्रॉमिस क्या होता है। क्विकली क्विकली फटाफट से कौन खरीदना चाहता है? चलिए चलिए, यहां पे रुचि खरीदना चाहती है। रुचि ने मुझे फोन किया, हेलो वीके सर कैसे हैं? मैंने कहा बहुत बढ़िया सर, आपकी कार मुझे चाहिए। मैंने कहा ओके फाइन, मैं बेच देता हूं आपको। ठीक है, बोला सर क्या पैसा लेंगे? मैंने कहा only and only 85 lakh rupees. ठीक है, मैंने बोला ज्यादा लिख कम दिया, 85 लाख रुपीस के अंदर बात की। इसने बोला नहीं नहीं सर 80 लाख लो ना यार, मैं तो आप ही की स्टूडेंट हूं, आपको पता ही है, है ना। मैंने कहा ठीक है 80 लाख में डन करो भाई, है ना। ओके चलिए, मैं ईशान को बेच रहा हूं, ईशान 7 करोड़ दे रहा है, ईशान 7 करोड़ दे रहा है, मैं ईशान को बेच रहा हूं, कोई बात नहीं। चलिए खैर एनीवेज कॉन्ट्रैक्ट समझते हैं। सो नाउ रुचि ने 80 लाख के अंदर हाँ भर ली, मैंने भी हाँ भर ली, मतलब मैंने ऑफर किया, उसने एक्सेप्ट कर लिया। और, और इसी को कहते हैं प्रॉमिस। जब आप ऑफर करते हैं और ऑफर के बाद में आपके ऑफर को एक्सेप्ट कर लिया जाए, इसे कहा जाता है क्या? इसे कहा जाता है प्रॉमिस। प्रपोजल हो गया, प्रॉमिस हो गया, आगे बढ़ता हूं, कंसिडरेशन के सामने आते हैं। अब कंसिडरेशन क्या बताती है? कंसिडरेशन का मतलब देखिए, मेरे लिए, मेरे लिए जो कार है उसका पैसा जो है, जो कि है कितना, 7 करोड़ रुपए। क्यों? क्योंकि ईशान उसी समय आ पड़ा एकदम से 7 करोड़ रुपए लेके, तो मैं तो वहीं पे जा रहा हूं अब, है ना। चलिए, सो यहां पे ईशान के लिए क्या इंपॉर्टेंट है बेटा? ईशान के लिए तो कार, और वीके सर के लिए क्या है बेटा? 7 करोड़ रुपया। समझ में आई बात? ये क्या है? ये कंसिडरेशन है, ये कंसिडरेशन है जिसके लिए कॉन्ट्रैक्ट किया जा रहा है। ठीक है, ओके। चलिए आगे बढ़ने से पहले आपको बता दूं कि कोई ऐसा बच्चा है जो 2025 की तैयारी कर रहा है, तो उस बच्चे के लिए मैं बता दूं कि बेटा हमारा पायनियर बैच जो है वो आ चुका है और विजय 5 कोड के साथ आप इसको परचेज कर सकते हैं। किसके साथ में? विजय 5 कोड के साथ में। ठीक है, और कुछ इंपॉर्टेंट फीचर्स हैं जो कि आपको और किसी भी प्लेटफॉर्म पे नहीं मिलेंगे, वो सिर्फ आपको अनअकैडमी पे मिलेंगे। ठीक है बेटा, चलिए लाइक करके आगे बढ़े, सेशन को लाइक करके आगे बढ़े। चलिए ओके, सो आपको पीडीएफ कहां मिलेगी? मेरे सभी के सभी जितने भी मेरे सेशंस होने वाले हैं, आज तो मेरा ये सेशन हो रहा है, कल आपको सुबह जो है आपकी जिंदगी बदल दूंगा, आपका अरमान बदल दूंगा, इतना जबरदस्त marathon लेके आ रहा हूं सुबह 10 बजे शार्पली। जी हां, literally I am telling you guys, कम से कम मेरी 10 दिन की मेहनत है ये, 10 डेज की मेहनत है, जिसके बाद में बेस्ट कंटेंट और बेस्ट क्वेश्चंस आपके लिए ढूंढ पाया हूं। इसको आप प्लीज मिस मत कर दीजिएगा, कल सुबह शार्पली 10 बजे। और अगर कोई बच्चा ऐसा है जो कि सोच रहा है कि मैं 10:30 आ जाऊंगा, पौने ग्यारह आ जाऊंगा, 10:20 पे आ जाऊंगा, उसके लिए तो बहुत गड़बड़ हो जाएगा।
ठीक है, और कैंसिल कर दिया फ्लिपकार्ट, इसमें कॉन्ट्रैक्ट टूटा? नहीं बेटा, कोई कॉन्ट्रैक्ट नहीं टूटा। आपने बेसिकली एक परचेज की और उस परचेज के बाद में आप उस परचेज को एग्जीक्यूट नहीं करना चाह रहे हैं, that means you have change your mind. और ये कॉन्ट्रैक्ट के अंदर प्रोविजन दे दिया फ्लिपकार्ट ने कि आप कैंसिल कर सकते हैं। देखिए, अगर कैंसिल का ऑप्शन ही नहीं देता फ्लिपकार्ट तो आप नहीं कर, कैंसिल कर पाते, बट फ्लिपकार्ट कह रहा है कि आपके पास ऑप्शन देता हूं मैं कि आप कैंसिल कर दो, तो आप कैंसिल कर रहे हो, तो there is no breach of contract, ठीक है, ओके। चलिए भैया, अब बात करते हैं बहुत सिंपल तरीके से, जो कि एक लेमैन भी समझ जाएगा कि आपने ऑफर करा और अगले ने एक्सेप्ट करा, ये तो प्रॉमिस बन गई। और जब प्रॉमिस के साथ में किसी प्रकार की कंसिडरेशन जुड़ गई तो ये बेटा एक एग्रीमेंट बन गया। अब कंसिडरेशन क्या थी? मेरे लिए एटी लाख, सॉरी सात करोड़ रुपया और ईशान के लिए कार, ये कंसिडरेशन थी दोनों के लिए। सो ये क्या हो गया, हम दोनों के बीच में एक एग्रीमेंट हो गया। लेकिन जब ये एग्रीमेंट लीगल इन्फोर्सिबिलिटी के साथ आ जाता है तब ये बनता है बेटा आपका कॉन्ट्रैक्ट। बात समझ में आई? बात समझ में आई कि नहीं भाई? अरे भैया Himani ji, thank you so much. मैं और हनी सर, मैं आपको बता दूं, आपको बता दूं आपकी काइंड इंफॉर्मेशन के लिए, मेरा वैसे तो कोई भाई है नहीं, मतलब आ, मेरा सगा भाई कोई है नहीं, लेकिन ये मेरे भाई से भी कुछ कम है नहीं, ठीक है। और हम दोनों की एक ही आदत के कारण भाईचारा हमारा बन पाया। इसके अंदर भी वही जुनून है जो जुनून मेरे अंदर है। हम एकदम पागलों की तरह काम करने वाले लोग हैं, इसीलिए आज हम दोनों साथ भी हैं और जिंदगी भर ऐसे ही साथ रहेंगे। आप लोगों का प्यार भी ऐसे बना रहना चाहिए। चलिए आगे बढ़ता हूं, समझाता हूं कि कैसे कैसे एक कॉन्ट्रैक्ट को तैयार किया जाता है और उसके बाद आपके आ रहे हैं जबरदस्त टॉप 50 क्वेश्चंस, तैयार रहिएगा उसके लिए भैया। ओके, सबसे पहला है प्रपोजल एंड इट्स कम्युनिकेशन। देखिए, मुझे कार बेचनी है, समझिएगा, मुझे कार बेचनी है, लेकिन मैं ऐसे ही सपनों में सोया सोया कह रहा हूं, हाँ कार बेचनी है, कार बेचनी है, कार बेचनी है। कार बिक जाएगी क्या? नहीं ना, मुझे कम्युनिकेट करना पड़ेगा। क्या करना पड़ेगा? कम्युनिकेट करना पड़ेगा। सबसे पहला प्रपोजल कम्युनिकेट होना चाहिए। आप ऐसे ही सोच रहे हैं अच्छा बिक जाएगी, बिक जाएगी, बिक जाएगी, नहीं होगा, है ना। जैसे हमारे अनु मलिक कहते हैं आग लगा देंगे, आग लगा देंगे, आग लगा देंगे, बस बिल्कुल नहीं होगा। फर्स्ट आपको कम्युनिकेट करना ही होगा। जब आप कम्युनिकेट करेंगे तो फिर आपको acceptance of the proposal and its communication अगर कोई करता है तब बात आगे बढ़ेगी। अब मैंने कम्युनिकेट कर दिया कि मेरे को कार बेचनी है, तो देखिए कितना बड़ा नीलामी का जो है यहाँ पे सिस्टम चालू हो गया था। आ, कोई जो है आठ करोड़ दे रहा था, कोई सात करोड़ दे रहा था, एक बच्चा सौ करोड़ रुपया दे रहा था। मैं इस चीज के लिए बड़ा ही बड़ा ही खुश हूं कि इनकम टैक्स जो है डिपार्टमेंट मेरे कमेंट बॉक्स को नहीं देखता है, वरना यहीं से छापा मारती ईडी घर पहुंच जाती है अब तक, है ना। खैर एनीवेज, जब आपने कम्युनिकेट भी कर दिया तो उसके बाद बेटा एग्रीमेंट होना चाहिए बाय द म्यूचुअल प्रॉमिस। दोनों की प्रॉमिस म्यूचुअल होनी चाहिए। मेरे पास में तीन कार है, कौन सी बेच रहा हूं, अरे लेना क्या चाहते हो, ये भी कम्युनिकेट होना बहुत जरूरी है भाई, क्लियर होना चाहिए, ठीक है, ओके। चलिए एक बच्चे का सवाल है, एक बच्चे का सवाल है, sir what if customer buys product from shop and after buying it they come back and try to return back the goods they have buy, the product is there breach of contract. बेटा देखिए, अगर आपने कोई प्रोडक्ट खरीदा तो आपको एक बिल मिला होगा, है ना, आपको एक बिल मिला होगा, वही तो लीगल इन्फोर्सेबिलिटी है जो कि आपकी तय करती है कि आपका कॉन्ट्रैक्ट हुआ है। उस बिल के ऊपर कंडीशन लिखी होगी कि एक बार बेचा हुआ माल वापस नहीं लिया जाता। अगर ऐसा लिखा है तब तो आप नहीं दे सकते हैं। अगर ऐसा नहीं लिखा है, वहां पे ऐसा लिखा है कि there is a return available if there is any defect in the product, तो आप दे दीजिए, अदरवाइज वो कहेगा एक बार बेचा हुआ माल वापस नहीं लिया जाता। ठीक है बेटा, ओके। चलिए आगे बात करते हैं। जब एग्रीमेंट हो गया तो इसके बाद बनेगा आपका कॉन्ट्रैक्ट। अब कॉन्ट्रैक्ट बन गया, contract sir void, voidable, valid contract एक बार समझा दो सर। अरे खुशी जी, आप हमारी क्लास में कब से आ रही हैं, आपको पता नहीं है क्या बेटा? जब मेरी क्लास में आप घुस गई हैं और कॉन्ट्रैक्ट पढ़ा रहे हैं तो कॉन्ट्रैक्ट के चीथड़े फाड़ देंगे। एक कॉन्सेप्ट ऐसा नहीं रहेगा जो कि जिंदगी में कभी भूल जाओगे, जिंदगी में कभी भूल जाओगे, इतना तैयार करके भेजेंगे। ठीक है, ओके। चलिए now performance of contract. Contract तैयार हो गया, कॉन्ट्रैक्ट तैयार हो गया। अब कॉन्ट्रैक्ट तैयार होने के बाद क्या है, उसकी परफॉर्मेंस है भैया। अब दोनों को परफॉर्मेंस भी करना पड़ेगा, है ना। मुझे कार देना पड़ेगा, उसको सात करोड़ रुपया मुझे देना पड़ेगा। मैं भी खुश, वो भी खुश, सब खुश खुश, है ना। चलिए, so this is performance of contract. आगे बढ़ते हैं। तो कॉन्ट्रैक्ट को आप कह सकते हो कि ये सही है, ये कॉन्ट्रैक्ट सही है, इसमें कोई समस्या नहीं है। सर आपकी डायलॉग डिलीवरी अच्छी है, मेरी मूवी में कास्ट हो जाना। अरे ईशान गौड़ जी, हमारा डायलॉग डिलीवरी छोड़िए, चलिए इस बारे में बात नहीं करते हैं। सबसे पहला ऑफर जो है कॉन्ट्रैक्चुअल होना चाहिए। मैंने पल्लवी को कहा कि पल्लवी, हमें बेसिकली इस अनुभूति को जो है इसका मर्डर करना है। क्या करना है बेटा? मर्डर करना है। मैंने पल्लवी को कहा कि पल्लवी, मैं तुमको सात करोड़ का गाड़ी बेचा हूं, उसमें से एक करोड़ रुपया तुमको दूंगा, तुम्हें जो है काजल को मर्डर करना है। ठीक है, पल्लवी मेरे पास में आई। ठीक है, पल्लवी मेरे पास में आई। अब बताइए, क्या ये एक तरीके का कॉन्ट्रैक्चुअल ऑफर है? क्या जो ये मैंने ऑफर किया, ये ऑफर क्या कॉन्ट्रैक्चुअल ऑफर है? Please tell me, tell me quickly sir, quickly बताइए, क्या ये एक कॉन्ट्रैक्चुअल ऑफर है? नहीं मेरे लाल, ये कॉन्ट्रैक्चुअल ऑफर नहीं हो सकता, ये इलीगल है। सो सबसे पहला कॉन्ट्रैक्चुअल ऑफर होना चाहिए, जिसका कॉन्ट्रैक्ट किया जा सके, ऐसा ऑफर करिए ना। आप ये क्या टपका टुपकू देने वाली बात कर रहे हैं? आप ये कहिए ना कि ये गाड़ी आपके जो है आपने बेची है, अब आप एक करोड़ के अंदर मेरा कोई घर खरीदना चाहते हैं, जमीन खरीदना चाहते हैं, ऐसी बात करिए। क्या ये टपका टपकी की बात हो रही है? नहीं हो सकता।
अब मैंने कॉन्ट्रेक्चुअल ऑफर कर दिया, ठीक है, जो कि मैंने ईशान को किया था। ईशान ने क्या किया था? ईशान ने एक्सेप्टेंस दी कि ठीक है मैं आपकी गाड़ी खरीद रहा हूं। अब हमने कंसिडरेशन किया। ये देख लीजिए, जब भी कॉन्ट्रैक्ट दिख जाए ना, कॉन्ट्रैक्ट में ये छह चीजें ढूंढ लेना, एक, दो, तीन, चार, पांच और छह। खुशी बेटा, बेटा खुशी, बेटा खुशी कहां गई तुम? बेटा खुशी, जब भी किसी कॉन्ट्रैक्ट के अंदर ये छह चीजें बेटा तुझे मिल जाएं, जिस भी कॉन्ट्रैक्ट में बेटा मेरे खुशी, तो बेटा उसके लिख देना उसके आगे बड़ा बड़े शब्द के अंदर कि वो एक वैलिड कॉन्ट्रैक्ट है। बेटा खुशी समझ में आया? बेटा अगर किसी भी कॉन्ट्रैक्ट में तुम्हें ये छह चीज मिल जाए बच्चे, तो ढूंढ के निकालना इन छह चीजों को। सबसे पहली क्या थी कि भैया ऑफर हुआ, हुआ, उस ऑफर को एक्सेप्ट किया, किया, उसके अंदर कोई कंसिडरेशन थी, थी, क्या लीगलिटी थी, मतलब लीगल काम के लिए किया गया था, हाँ लीगल काम था। क्या कैपेसिटी थी? कैपेसिटी का मतलब क्या अनसाउंड माइंड तो नहीं था, पगलाया हुआ तो नहीं था, कोई बच्चा तो नहीं था, उम्र में सही था, सब सही था, तो इसका मतलब कैपेसिटी भी थी। म्यूचुअलिटी मतलब दोनों के माइंड के अंदर एक ही चीज चल रही थी। अगर ये सारी चीजें आपको मिल गई, म्यूचुअलिटी का मतलब क्या, जैसे मेरे पास तीन कार है मेरे लाल, और मैंने कहा मुझे कार बेचनी है, आपने सोचा सर अपनी बीएमडब्ल्यू बेच रहे हैं, लेकिन मेरे को तो मेरी फॉर्च्यूनर बेचनी है भैया, है ना, आपको तो बीएमडब्ल्यू खरीदनी है, मुझे फॉर्च्यूनर बेचनी है, आपने सौदा कर दिया बीएमडब्ल्यू का, मैं समझ रहा हूं कि फॉर्च्यूनर का, तो बताइए क्या आपका दिमाग बन पाया साथ में? हुआ म्यूचुअलिटी है, है कि नहीं है? Quickly, quid pro quo is different thing. Quid pro quo का मतलब होता है समथिंग फॉर समथिंग, वो अलग चीज है बच्चे। यहां पे है म्यूचुअलिटी का मतलब है कि आपका दोनों का माइंड जो है एक ही चीज के लिए होना चाहिए, ठीक है। चलिए, अगर ये बेटा खुशी मेरे लाल, अगर ये छह चीज तुझे किसी भी कॉन्ट्रैक्ट में दिख जाए मेरे प्यारे बच्चे, तो तुरंत लिख देना कि this is a valid contract, ठीक है। चलिए आगे बढ़ता हूं बेटा, ऑफर एंड इट्स टाइप्स, किस किस प्रकार के ऑफर होते हैं। अब आप सोचते होंगे कि सर ऑफर मतलब ऑफर तो मतलब सर लिखावट में दिया वही हो, नहीं नहीं बेटा, सबसे पहला है एक्सप्रेस ऑफर। मतलब अब बड़ा प्यार से समझिएगा, जिंदगी भर नहीं बोलेंगे, ठीक है। अरे चुप हो जा रे बाबा, चुप हो जा, ले जाना जो लेके जाना है तुम्हें। एक्सप्रेस ऑफर का मतलब ये होता है जब आप खुद से एक्सप्रेस करें, जैसे मैंने एक्सप्रेस किया I want to sell my car, this is a express offer, right. लेकिन इंप्लाइड ऑफर क्या हुआ? इंप्लाइड ऑफर आप में से कौन कौन है जो स्टारबक्स जाके कभी अपनी गर्लफ्रेंड या बॉयफ्रेंड के साथ कॉफी पिया है? एनीबडी? और अगर कोई यहां पे शादीशुदा है तो अपने पति के साथ में या फिर अपने बच्चों के साथ में। एनीबडी जो स्टारबक्स में जाता है और वहां पे अपना नाम लिखा के कॉफी पीता है, ऐसा कोई है?
सब्जी खरीदने में बरकन, हाँ जी। चलिए, यहां पे कुछ हैं जो जाते हैं, जो स्टारबक्स जाते हैं। ये मेरा सवाल इसलिए था, ये इस सवाल का आ, इस इससे कॉन्सेप्ट से कोई रिलेशन नहीं है, लेकिन मेरा एक एडवाइस है, बहुत महंगी मिलती है यार, आप सीसीडी जाके पी लिया करिए, है ना। चलिए, सो इंप्लाइड ऑफर का मतलब है, इसमें से जितने भी बच्चे जो जाते हैं उसमें से जैसे suppose for an example Tamanna, sir कोई साथ नहीं देता, कोई बात नहीं, अकेले जाके पीती होगी। तमन्ना जो है वो गई है कहां पे, या देखो मेरा स्पेलिंग के अंदर कई बार गड़बड़ हो जाता है, तमन्ना जी बुरा मत मानेगी बेटा। तमन्ना कहां गई बेटा? स्टारबक्स। स्टारबक्स में जाके कुर्सी पे बैठ गई और जाके बोली, हे बेटा एक कैपेचिनो लाना। वेटर बोला ओके मैम, और तमन्ना जी को कैपेचिनो लाकर दे दी। अब तमन्ना जी कैपेचिनो पी रही हैं, वो कैपेचिनो पी रही है प्रॉपर फ्रोथ फ्रोथ के साथ, दिल विल बना के उनको दिया है, वो जो पूरा मुंह पे लग जाता है निशान विशान फिल्मों में, एकदम बढ़िया एंजॉय कर रही हैं पी के। और अब तमन्ना जी निकल रही हैं, घर जा रही हैं, बोले हाँ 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 मजा आ गया, कैपेचिनो पी ली है। दुकानदार जो स्टारबक्स वाला जो वेटर है वो आया, हेलो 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 मैम, ये cappuccino was only thousand two hundred bucks ma'am, बारह सौ रुपए का आप कैपेचिनो पी लिए मैम, पैसा दीजिए। तमन्ना जी बोली पैसा? तुमने हमसे कोई कॉन्ट्रैक्ट करा था कि तुम हमको कॉफी पिलाओगे हम तुमको पैसा देंगे? नहीं किया था ना, तो हम क्यों पैसा देंगे तुमको? तो क्या आप ऐसा करेंगी, क्या तमन्ना जी स्टारबक्स में जाएंगी, जाके कुर्सी पे बैठेंगी, फिर एक बढ़िया अपने बैग में से पर्चा निकालेंगी, उसमें लिखा होगा मैं तमन्ना अपने होशो हवास में कहती हूं कि आज दिनांक 3 मार्च 2024 को मैं स्टारबक्स मालवीय नगर स्थित के अंदर कॉफी पीने आई हूं और मैं इसके लिए 1200 रुपए देने के लिए लाजमी हूं और ये मुझे देना पड़ेगा, इसके लिए ये मुझे कॉफी देगा। क्या आप ऐसा पर्चा लेके जाएंगे? लेके जाएंगे? फिर आपकी उस पर सील होगी, आपका साइन होगा, उधर से स्टारबक्स वाला साइन करेगा, और फिर ये सारा काम धंधा होने के बाद आप दोनों जाएंगे, स्टारबक्स वाला भी आप भी, दो दो विटनेस के साइन कराएंगे और नोटरी से रजिस्ट्री करा के बोलेंगे अब लाइए कॉफी, अब पिएंगे कॉफी, कम ऑन। नहीं ना, ऐसा नहीं करेंगे ना बेटा। आप क्या करेंगे, आप बेसिकली किसी ने रेस्टोरेंट ओपन कर रखी है किसी ने, तो वो आपको इंप्लाइड ऑफर कर रहा है, आइए आपका इंतजार है, इस तरीके से वो एक इंप्लाइड ऑफर कर रहा है। क्या कर रहा है बच्चा? वो एक इंप्लाइड ऑफर दे रहा है कि मेरी तरफ से आपको ऑफर है कि मेरी दुकान में आइए और मेरे यहां पे आके कुछ खाइए पिए, और जो भी खाएंगे पिएंगे उसके लिए आपको निर्धारित जो रेट मैंने रख रखी है वो मुझे दे दीजिएगा, ठीक है। अब आपने क्या किया, आप उस दुकान में घुसे और दुकान में घुस के आपने कॉफी ली। इसका मतलब आपके ऊपर एक इंप्लाइड ऑफर है कि आपने उनका ऑफर एक्सेप्ट कर लिया कि हां आपने मुझे ऑफर किया था कॉफी पीने के लिए, I accept your offer. Consideration क्या है? कंसिडरेशन मेरे लिए कॉफी है और कॉफी वाले दुकानदार के लिए उस कॉफी का पैसा है।
लीगलिटी है और म्यूचुअल कंसेंट है दोनों का ही, इसका मतलब ये कॉन्ट्रैक्ट हो जाएगा, ये इंप्लाइड ऑफर है। अगर बात क्लियर हो तो बताइए। <laughs> चलिए, स्टारबक्स वाला लात मार के भगा देगा, नहीं नहीं, बर्तन मजवा लेते हैं आजकल, हर चीज का प्रोविजन है भाई। अगर बात क्लियर है, ठीक है। अब जनरल ऑफर क्या होता है? जनरल ऑफर मतलब सभी के लिए, फॉर एवरीबॉडी। मैंने एक इश्तेहार निकाल दिया, मैंने एक इश्तेहार निकाल दिया किसके अंदर? न्यूज़पेपर के अंदर, कि मुझे मेरा एक खाली प्लॉट है उसे बेचना है, राइट। मेरे को मेरा एक खाली प्लॉट बेचना है। This is a general offer for सब, एवरीबॉडी, सबके लिए, सबके लिए ओपन है, ठीक है भैया। Now specific offer, specific offer मतलब किसी पर्टिकुलर पर्सन को ही आप ऑफर कर रहे हैं, किसी एक पर्टिकुलर पर्सन को ही आप ऑफर कर रहे हैं, उसे स्पेसिफिक ऑफर कहा जाता है। इसके बाद है आपका क्रॉस ऑफर और काउंटर ऑफर। ये क्या होता है? देखिए, मैंने कहा कि मैं 80 लाख रुपए के अंदर मेरी कार बेचूँगा, ये मेरा ऑफर है, है ना, किसको? और सपोज फॉर एन एग्जांपल मैंने ये शिवम जी को दिया, ठीक है, ओके। अब शिवम जी क्या कह रहे हैं? शिवम जी कहते हैं कि नहीं, हम तो 73 लाख ही देंगे। ये क्या है बेटा? ये क्रॉस ऑफर है। इनकी तरफ से मुझे क्या आया? ये क्रॉस ऑफर आया। अगर मैंने मान लिया तो मैंने क्या दिया है? अब अब मैंने एक्सेप्टेंस दिया है। बात समझ रहे हैं? अगर 80 लाख इन्होंने मान लिया तो इन्होंने एक्सेप्टेंस दे दिया, और अगर इन्होंने मेरे को 73 लाख का क्रॉस ऑफर दिया, उसको मैं मान गया, तो मैंने एक्सेप्टेंस दे दिया। बात समझ में आ गई भाई? अगर बात क्लियर है तो आगे बढ़ता है। टर्मिनेशन ऑफ ऑफर। अब ऑफर को आप टर्मिनेट कैसे करेंगे? कैसे टर्मिनेट करेंगे भाई? टर्मिनेट करने के लिए आपको नोटिस देना पड़ेगा कि भैया हम ये ऑफर को नहीं दे रहे हैं, कैंसल। क्या मेन्यू को भी ऑफर कंसीडर किया जाएगा? एग्जैक्टली बेटा, उसका जो मेन्यू है उसे आप ऑफर की तरह कंसीडर करेंगे कि हाँ आपने मुझे ऑफर दिया है, मैं एक्सेप्ट करता हूं कि इतने रुपए में कॉफी मुझे पिला दीजिए, ठीक है भाई, okay. Now lapse of time, जैसे फॉर एन एग्जांपल मैंने कहा कि इस महीने की 30 तारीख तक मैं ये प्लॉट बेचना चाहता हूं, आपने 30 तारीख से बाद में आके आप बोलते हो कि आपने ऑफर किया था, मैं आपके ऑफर को मानता हूं और मुझे आपका प्लॉट खरीदना है। नहीं भैया, लिमिटेशन के बाहर चला गया, टाइम ही खत्म चला गया, ठीक है। Sir, sir ji explain each of E R with illustration. बेटा बता तो बेटा, इतना समय नहीं है यार। आप क्या चाहते हैं मैं आपको पूरा टॉपिक पढ़ाऊं या फिर आपको अभी ओवरव्यू के अंदर सारे कॉन्सेप्ट समझा दूं बेटा? ठीक है बेटा, मैं आपको करंट अफेयर कल पढ़ाऊंगा 10 बजे। कल करंट अफेयर की बेटा marathon है, ऐसी marathon जो कि जिंदगी में कोई नहीं बना पाएगा, 365 डेज और 365 क्वेश्चंस की, ठीक है। चलिए, now by failure to accept according to the mode prescribed. अब मैंने कहा कि मैंने एक इश्तेहार डाला जिसके लिए मैंने कहा कि भैया इसका जो आप एक्सेप्टेंस है वो मेल के द्वारा दो। किसके द्वारा? मेल के द्वारा। लेकिन हमारे साथ तमन्ना जी हैं, तमन्ना जी ने मुझे चिट्ठी लिख के भेज दिया भैया उन्होंने उन्होंने उस कार को खरीदने के लिए चिट्ठी लिख के भेज दिया। वो कबूतर के मुंह में डाल के चिट्ठी भेज दी कि ये जाओ विजेंद्र सर के घर दे आओ कि ये कार मैं खरीद रही हूं। हा? मैंने क्या बोला? मैंने बोला मुझे मेल के द्वारा बताइएगा कि आप मेरी कार खरीदना चाहते हैं कि नहीं खरीदना चाहते हैं। तो आपने बोला अरे मैंने तो चिट्ठी भिजवाई थी ना, चिट्ठी आई है कि नहीं आई है? मैंने कहा चिट्ठी आए या ना आए, मुझे मेल चाहिए था मोहतरमा, आप मेल तो नहीं की हैं, राइट सर? थोड़ी स्पीड इंक्रीज कर लीजिए प्लीज, कर रहे हैं बेटा। या फिर बाय डेथ और insanity of the offerer by rejection, अगर किसने ऑफर किया, अब यहां पे मैं मेरा एग्जांपल ले लेता हूं, कोई एक एक्स है राधे कृष्ण नाम के, उन्होंने ऑफर किया था, उनकी मृत्यु हो गई है, उनकी उनका देहांत हो गया है, तो क्या अब ऑफर रहेगा? नहीं ना, ऑफर खत्म हो गया है ना, पर्सन डाइज, तो उसके बाद में उसका ऑफर भी डाई हो गया। या फिर मैंने आपको बोला कि मुझे ये प्रॉपर्टी बेचनी है, आपने बोला नहीं चाहिए, नहीं चाहिए, रिजेक्शन, ऑफर खत्म। चलिए आगे बढ़ता हूं, कॉन्ट्रैक्ट की कैपेसिटी। अब कॉन्ट्रैक्ट की कैपेसिटी बहुत इंपॉर्टेंट है। ये देखिए, ये दो बच्चे हैं, ये है मात्र छह साल की जिसका नाम है टिंकू, और ये है हमारी प्यारी सी मिंकू, ठीक है, दोनों बहुत अच्छी फ्रेंड हैं। टिंकू ने बोला यार तेरे पापा ने नया घर बनवाया, बड़ा ही ब्यूटीफुल है, तू इकलौती बेटी है इनकी, ये घर मुझे बेच दे यार, एक ही तो है तू, सब कुछ तेरा ही तो है। तो उसने बोला चल ठीक है, कितने में लेगी? तो बोला दो फाइव स्टार दूंगी, दो फाइव स्टार में दे देगी? तो बोला ठीक है, दो नहीं तीन फाइव स्टार देगी तो दे दूंगी। तीन फाइव स्टार के अंदर ये साढ़े छह करोड़ रुपए का मकान इसने बेच दिया। किसने? मिंकू ने टिंकू को मात्र तीन फाइव स्टार के अंदर, तीन फाइव स्टार के अंदर घर बेच दिया। क्या पॉसिबल है? पॉसिबल हो पाएगा? घर से निकाल देंगे इसके पापा, बोले मिंकू आज से टिंकू और तुम दोनों एक जगह रहना, निकलो इधर से, हैं निकल बेटा, इस घर खरीदने में तुम्हारा घर चला जाएगा। वो डायलॉग यहीं पे बोल देंगे। सर सर लेकिन कम्युनिकेशन जरूरी है ना? बिल्कुल कम्युनिकेशन बहुत जरूरी है भैया, विदाउट कम्युनिकेशन तो काम ही शुरू नहीं होगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। सो मेजोरिटी की एज होनी चाहिए, साउंड माइंड होना चाहिए and not disqualified by law, ठीक है। चले चलिए आगे बढ़ते हैं। फ्री कंसेंट कौन सी होती है? देखिए फ्री कंसेंट को समझने के लिए तैयार है भाई? बिल्कुल इनवैलिड है, बिल्कुल इनवैलिड नहीं कहते बेटा, उसे वॉइड कहते हैं। क्या कहेंगे बेटा उसे? वॉइड कहेंगे। देखिए अब फ्री कंसेंट कौन सी होती है? जिसके अंदर किसी प्रकार का कोई जोर जबरदस्ती ना हो, ठीक है, किसमें? जिसमें किसी प्रकार का कोई जोर जबरदस्ती ना हो। जैसे फॉर एन एग्जाम्पल यहां पे मेरे साथ में खुशबू यादव है। खुशबू यादव जो है वो एक बहुत ही अच्छी ब्यूटिशियन है। क्या है? बहुत अच्छा ब्यूटी पार्लर चलाती है। बेटा गौर से इस एग्जाम्पल को सुनिएगा, है ना, आपका ये कॉन्सेप्ट एकदम क्लियर हो जाएगा, ठीक है। यहां पे हमारी तमन्ना है, तमन्ना हमारी एक लड़की है, हमारे साथ में यहाँ पे एक बच्ची बैठी है, उसका एक बहुत ही अच्छा ब्यूटी पार्लर है, बहुत जबरदस्त, बहुत फेमस है।
मेरी क्या है एक्चुअली, मुझे मेरी पत्नी का केराटिन करवाना है बालों का, वो सुन ना ले, हाँ आई एम सॉरी, धीरे बोलते हैं। मेरी वाइफ को केराटिन करवाना है, तो मैं क्या किया, मैं तमन्ना जी के पार्लर गया और मैंने तमन्ना जी के पार्लर जाके कहा कैसी हो बेटा? तो तमन्ना बोली बिल्कुल अच्छी सर, आपने पढ़ाया उसके बाद मैंने एमबीए किया और एमबीए कर करा के सर आज मैं एक बहुत बढ़िया बिजनेस टाइकून बन चुकी हूँ, London, America, Italy, Dubai, San Francisco और सर आपके शहर जयपुर में मैंने क्या है सर, मैंने अपना बहुत बढ़िया पार्लर चला रखा है। मैंने कहा वाह बेटा, तुम इतना तरक्की कर गई, ऐसा करो ना मेरा पत्नी का जो है बेसिकली केराटिन करना है, कितना लोगी? तो बोली सर मैं वैसे तो तीस हजार रुपए लेती हूं, लेकिन आप ऐसा करिए आप सत्ताईस दे दीजिए। मैं एकदम फिल्मी अंदर, अंदाज के अंदर आता हूं, मैं बोलता हूं अनर्थ, अघोर अनर्थ, तुम्हें मैंने पढ़ाया लिखाया इतना बड़ा बनाया, तुम मुझसे सत्ताईस हजार मांग रही हो। जब तुम मुझसे पढ़ने आया करती थी तो मैं तुमको कभी पैसा मांगता था नहीं ना, तुमको फ्री में पढ़ाया, तो तुम आज ऐसा करो सत्ताईस नहीं दूंगा मैं तो आपको सिर्फ सात हजार रुपए दूंगा। इतना तो करोगी ना अपने गुरुजी के लिए? तमन्ना करोगी कि नहीं करोगी? तमन्ना बोलती है अरे सर कैसी बात कर रहे हैं यार, आपने मुझे पढ़ाया लिखाया इतना बड़ा बनाया, ठीक है मैं आपके लिए सात हजार में कर दूं। बेटा जो ये सात हजार रुपए में ये कर रही है अब केराटिन मेरी पत्नी जी का, तो क्या आपको लगता है कि ये फ्री कॉन्सेंट है? क्या ये फ्री कॉन्सेंट है? क्या ये फ्री कॉन्सेंट है? Is it a free consent और not by Tamanna ji? Tamanna ji ने हां भर दी है। तमन्ना जी ने पचास, क्या बोला भाई ये, एक सेकेंड, <laughs> ये अंडू इन्फ्लुएंस है बेटा। ये क्या है? ये अंडू इन्फ्लुएंस है। यहां पे मैंने इन्फ्लुएंस किया है तमन्ना जी, क्या किया है बच्चा? इन्फ्लुएंस किया है। सो कोहर्शन, जहां पे आप जबरदस्ती करें, मैं तमन्ना जी को पकड़ के ले जाऊं, करना पड़ेगा तेरे को वरना गोली मार दूंगा, क्या है बेटा? कोहर्शन है, ठीक है। या फिर आप किसी भी प्रकार से कोई फ्रॉड करते हैं, जैसे फॉर एन एग्जाम्पल मुझे कार बेचनी थी लेकिन मेरी कार के अंदर इंजन ही नहीं है, मैंने उसमें मेरी बीएमडब्ल्यू में जो आठ सौ आती थी ना मारुति की, उसका इंजन डलवा रखा है कि बस कोई आदमी उसको उठाए और अपने घर तक ले जाए। पहले सर हंसा दीजिए तब पढ़ेंगे अकेले में, हंसी सब बोल रहे हैं क्या क्या पढ़ रहा है। <laughs> यार देखिए हंसी मजाक के साथ पढ़ाई अच्छी रहती है कि नहीं? <laughs> खुशी कह रही है अब तक कार बिकी ही नहीं। हाँ कार नहीं बिक रही यार। इस कार के अंदर मैंने क्या डाल रखा है, आठ सौ का इंजन डाल रखा है और ये मैं बेच रहा हूं आपको, तो ये फ्रॉड है कि नहीं है बेटा, है ना। मिस रिप्रेजेंटेशन, जहां पे आप किसी चीज को रिप्रेजेंट ही गलत कर रहे हैं, कि जैसे सपोज मैंने कहा कि मेरा घोड़ा जो है, मेरे पास एक बहुत बढ़िया घोड़ा है, वो बेसिकली चार कंपटीशन जीत चुका है भैया, और मैं जो है एक खच्चर आपको बेच देता हूं, मेरे घर पे एक खच्चर भी है, वो खच्चर मैं आपको बेच देता हूं।
<laughs> वाह, मुस्कान करिए, आपने आज मौज कर दी, मजा आ गया। अरे यार लॉ अगर तुम मेरे साथ पढ़ लिए ना, मैं सच बता रहा हूं, जिंदगी भर लॉ नहीं भूलोगे। कानून के तो हम रखवाले हैं, कानून के हाथ लंबे होते हैं। हमारे साथ में ऐसा है कि भैया हम कानून को पढ़ाते ही ऐसे हैं कि जिंदगी में कभी भूले ही नहीं बच्चा, ठीक है। चलिए नाउ मिस्टेक, अगर गलती से, गलती से ऐसा हो गया, जैसे सपोज मैंने कहा कि मुझे मेरी गाय बेचनी है, सपोज प्रेरणा आई, प्रेरणा को मैंने बोला प्रेरणा मेरी गाय बेचनी है यार, प्रेरणा बोली कितना लेंगे, मैंने कहा तीस हजार रुपया, बोले ठीक है, और पता चला रास्ते में जब मैं पहुंचा उससे पहले पहले मेरी गाय मर गई। हाँ, यहाँ क्या है, ये मिस्टेक हो गई, ठीक है। सो अब देखिए ये जितने भी हैं, अब ये जितने भी हैं, खुशी कहाँ गई बेटा, खुशी कहाँ गई, खुशी, ये सारे जितने भी केसेस हैं ये वॉइडेबल कॉन्ट्रैक्ट होंगे बेटा। ये कौन से कॉन्ट्रैक्ट होंगे, वॉइडेबल कॉन्ट्रैक्ट होंगे। लेकिन जो मिस्टेक से हुआ है वो क्या हुआ है, वो वॉइड है, उसे लागू नहीं किया जा सकता, जो कि गलती से हुआ है, जिसमें गलती हो गई उसे आप लागू नहीं कर सकते। लेकिन बाकी ये सारे क्या हैं, वॉइडेबल कॉन्ट्रैक्ट हैं। खुशी जी, खुशी बेटा, खुशी बेटा तैयार रहना, अब आ रहा है आपका वॉइड एंड वॉइडेबल। चलिए आगे बढ़ते हैं, वॉइड कॉन्ट्रैक्ट और ये रहा आपका वॉइडेबल कॉन्ट्रैक्ट। देखिए अब इसका एग्जाम्पल जो है मैं ऐसे दूंगा, सर मेरे दोस्त के हॉर्स की डेथ हो गई थोड़ी देर पहले, गुलाबो नाम था उसका, प्यारी थी बहुत। ओहो, अब जरा सभी लोगों से दरख्वास्त है दस सेकंड का मौन रखें। इनके यहाँ पे पड़ोस में गुलाबो है, उनकी मृत्यु हुई है, उसके लिए आ, मुझे खेद है। आ, तुम कम बोलो थोड़ा, अबे अबे थोड़ा सा कम बोलो भाई, कम बोलो भाई। चलिए खुशी जी यही है। देखिए बेटा क्या होता है कि सपोज खुशी आपकी इंगेजमेंट होने वाली है, ठीक है बेटा, ये एग्जाम्पल मेरे बच्चों ने तो पढ़ा हुआ है। सपोज खुशी की क्या होने वाली है, इंगेजमेंट होने वाली है, ठीक है। तो खुशी जो है वो बेसिकली मीत के पास गई। मीत एक बहुत ही अच्छा, बहुत ही अच्छी डिजाइनर है। क्या है बेटा, बहुत ही अच्छी डिजाइनर है, किसकी, ज्वेलरी की। बात समझ में आई? एक बहुत ही अच्छी डिजाइनर है, किसकी, ज्वेलरी की, ठीक है। अब क्या हुआ कि यहां पे इनने बेसिकली एक रिंग पसंद की जो कि कितने की थी बेटा, वो रिंग थी at least you can say 22 carat की रिंग, जो कि लगभग इन्होंने 40 ग्राम की रिंग पसंद करी और इसका पैसा तय किया 4 लाख रुपया। बात समझ में आई? यहां तक का, यहां तक की बात समझ में आई? ठीक है, यहां तक की बात समझ में आई कि भैया हमारे पास में एक बच्ची है जिसका नाम क्या है, जिसका नाम है बहुत ही प्यारा सा, और वो क्या चाहती है, वो अपनी एंगेजमेंट पे रिंग खरीदना चाहती है। सो यहां पे तमन्ना Sorry Khushi, I am sorry Khushi, I am sorry यार, खुशी प्लस मीत, इनके बीच में एक कॉन्ट्रैक्ट हुआ, किस चीज के लिए? एक रिंग के लिए, और रिंग कितने में भैया? चार लाख रुपए में। अब रिंग बन गई, अब लेने आई है ये, ये रिंग को लेने आई है खुशी, ठीक है। अब खुशी जब रिंग को लेके घर गई तो उसके पति को जब, सॉरी फियांसे को उसने दिखाया तो fiance was very happy, wow, just looking like wow, हाँ, तो ऐसा लगा। लेकिन उसने कहा यार ये कितने ग्राम की है? तो बोली तुम्हें पता भी है हम बहुत पैसे वाले हैं, हम चालीस ग्राम का रिंग लाई हूं तुम्हारे लिए, समझ रहे हो, मजाक है, बहुत हैवी है, छः चौक चौबीस, चार लाख रुपए का हो गया, है ना। तो इसने फियांसे बोला मैंने भी बहुत रिंग पहनी है, समझ में आई बात, ये चालीस ग्राम का तो नहीं है, कम है। बोली है पैसा दिए हम चालीस ग्राम का, कैसे कम हो सकता है? तू लाया, क्या किया, तू लाया। देखिए अब तक कॉन्ट्रैक्ट तैयार था ना, ये कॉन्ट्रैक्ट बना कि नहीं बना, ये कॉन्ट्रैक्ट हुआ कि नहीं हुआ? भैया मीत जिसकी उम्र जो है, मीत कितने साल की है? थर्टी साल की है, और हमारी खुशी, खुशी कितने साल की है? उन्नीस साल की है। हाँ, दोनों के बीच में कॉन्ट्रैक्ट होता है, सारी चीजें एकदम क्लियर है, कॉन्ट्रैक्ट तो बन गया था। अब जब इसने तोलने के लिए गई अपने फियांसे के साथ में, अरे बाप रे, उसके धरती निकल गई, पांव के नीचे से धरती खिसक गई, वो छत्तीस ग्राम की निकली, चार ग्राम कम था उसमें। कितना? चार ग्राम कम था। ठीक है भाई, कितना ग्राम? चार ग्राम कम था। ये एकदम गर्मा गर्म होती हुई खुशी पहुंची मीत के पास में। मीत तो हमारे साथ फ्रॉड करी हो, है? तुमने हमको चालीस ग्राम बोल के छत्तीस ग्राम का चिपका दिया। हम्म? तो खुश मीत बोलती है, ओह अरे बहन तुम्हें पता चल गया, अच्छा I am sorry, ये गलती से तुमको जो है चार ग्राम कम पड़ गया होगा, हम इसमें जो है आपको ऐसा करते हैं, इसका आपको एक लाख रुपया वापस दे देते हैं। अब देखिए, अब ये कॉन्ट्रैक्ट वॉइडेबल कॉन्ट्रैक्ट हो गया। वॉइडेबल का मतलब क्या हुआ बेटा? वॉइडेबल का मतलब ये हुआ, देखिए मैं आपको इसके द्वारा समझाता हूं, मैं आपको नोट्स के द्वारा समझाता हूं तो आपको ज्यादा आसानी समझ में आएगा। वॉइडेबल, देखिए वॉइडेबल कॉन्ट्रैक्ट वो कॉन्ट्रैक्ट होता है जिसके ऊपर, जिसमें एक पर्सन के पास ऑप्शन होता है। देखिए यहां पे कौन कौन थे? खुशी और मीत। अब यहां पे मीत के पास ऑप्शन है, सॉरी खुशी के पास ऑप्शन है कि या तो वो इस कॉन्ट्रैक्ट को वैलिड कर दे या फिर वो इस कॉन्ट्रैक्ट को वॉइड कर दे। अगर वॉइड कर दिया तो मतलब क्या हुआ? ब्रीच ऑफ कॉन्ट्रैक्ट हो गया, है ना, ब्रीच ऑफ कॉन्ट्रैक्ट हो गया। और अगर इसने कहा कि ठीक है बहन एक लाख रुपया दे दे, तू भी खुश मैं भी खुश, बढ़िया है, मेरे को तो कम पैसे के अंदर जो है आ, मजा आ गया, सर आप भी भाभी को, भाभी जी को गिफ्ट कर दो। ये देखिए सुगनी जी आई हैं जले के अंदर आग छिड़क, आग के अंदर जो है घी छिड़कने के लिए। क्यों कर दें भाई, हम उसको बहुत गिफ्ट कर रहे हैं, पूरा गहने के अंदर लपटा लोट हो रखी है और क्या गिफ्ट कर दें उसको, नहीं करेंगे, कुछ भी गिफ्ट नहीं करेंगे। ये वन लाख रुपीस जो है, ये वन लाख रुपीस लेके मैं भी खुश और खुशी की बेसिकली फियांसे भी खुश और बाकी सारे खुश हो गए, काम खत्म हो गया, मतलब वैलिड हो गया। लेकिन अगर खुशी बोले नहीं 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 मैं कोर्ट जाएगी, मैं तेरे को कोर्ट में घसीटेगी, तूने मेरी बेइज्जती कराई है मेरे आने वाले हस्बैंड के सामने, मैं तो नहीं मानेगी, तो वो क्या कर देगी, इसको वॉइड बना देगी, ब्रीच ऑफ कॉन्ट्रैक्ट हो जाएगा। ब्रीच का मतलब जब आप किसी कॉन्ट्रैक्ट को तोड़ देते हैं, गलत कर देते हैं। ठीक है बेटा, चलिए सर आज आप डांट सुनिएगा सर मैडम से। अरे मैडम हमसे छोटी हैं, बड़ी नहीं है, अरे धोंधू जस्ट चिल, कोई बात नहीं। चलिए आगे बढ़ते हैं और समझते हैं कुछ क्वेश्चंस को अब। ठीक है भाई, अब आपके सामने आ रहे हैं कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो कि आपके लिए बड़े ही महत्वपूर्ण होने वाले हैं। उससे पहले आपको बता दूं भैया, कितना बच्चा है जो कि मेरे साथ बहुत पहले से जुड़ा हुआ है, उन सभी के लिए सर एक बार फ्रॉड, सर जी मिस रिप्रेजेंटेशन में इंटेंशन होता है क्या? हंड्रेड परसेंट मिस रिप्रेजेंटेशन के अंदर जो है आप इंटेंशन के साथ करेंगे तभी तो गड़बड़ हो रहा है, तभी तो, अदरवाइज तो कोई समस्या ही नहीं है मिस रिप्रेजेंटेशन के अंदर, है ना। चलिए, सो अगर आप मेरे साथ फर्स्ट टाइम जुड़े हैं तो आपको बता दूं कि डीएनए बाय वीके मेरा चैनल है जहां से आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं और अपना Legal Awareness के लिए ही नहीं, आप मेरे करंट अफेयर्स, स्टैटिक जीके सभी के लिए जो है वो बेसिकली आप यहां से कनेक्ट कर सकते हैं। मेरे को सारे मेरे अपडेट्स, पीडीएफ्स आपको यहीं पे मिलने वाले हैं। लेकिन इफ अगर आप CLAT की तैयारी कर रहे हैं, जो भी CLAT एस्पिरेंट है उनके लिए है, ठीक है, ओके, और वो इसको परचेज कर सकते हैं हमारे किसको, दैट इज प्लस सब्सक्रिप्शन को। और वहां पे आपको कोड क्या यूज करना है, विजय फाइव। कोड क्या यूज करेंगे, कोड के लिए आपको कहीं भागने की जरूरत नहीं है, सिर्फ एक ही कोड है हर बच्चे के लिए और हर कोर्स के लिए सिर्फ एक ही कोड है, विजय फाइव। और तैयार हो जाइए कुछ जबरदस्त सवालों के लिए भैया, एकदम तड़तड़ाते हुए सवाल। और ये कुछ फीचर्स हैं प्लस और आइकॉनिक के जो कि मिलते हैं, तो तैयार रहिएगा क्योंकि एक घंटा और पंद्रह मिनट हमने पढ़ाया है और अब हम अगले पैंतालीस मिनट करेंगे क्वेश्चंस ही क्वेश्चंस। और ये क्वेश्चंस जो हैं ये कम नहीं है, अगर कम पड़ गए तो हम इसको नेक्स्ट क्लास में भी कंटिन्यू करेंगे, लेकिन पूरा करके छोड़ेंगे। चलिए, जो बच्चा नया जुड़ रहा है प्लीज लाइक का बटन दबा के आगे बढ़िएगा, ठीक है, ओके। और सर छुट्टी है तो क्या हुआ, एडुकेशन तो है, हंड्रेड परसेंट सुन लेंगे। चलिए <laughs> चलिए भैया, so let us start with the first question. What was the 93rd amendment of the constitution? 93rd amendment क्या हमारे संविधान में लेकर आया था? सर मेरा फोन में चार्ज तेरह परसेंट रह गया है। यार एक बात बताओ, ये चार्ज वाला लफड़ा कब तक चलेगा भाई? हम तुमको बोले थे ना सबको कि भैया हम सैटरडे को जो है दो घंटे का marathon लेंगे, फिर भी तुम लोग जो है बेटा मजे लेते हो हमारा यार। चलिए भाई, कम ऑन।
हमारा भी तो लैपटॉप है, ये लैपटॉप एकदम भरभरा रहा है बेचारा, एकदम ऐसे जैसे कि आग लग गई है इसके अंदर। पानी। चलिए कम ऑन एवरीबॉडी क्विकली, मैं पानी पी लूं जब तक। चलिए भाई, चलिए बेहतरीन, thank you so much guys. थोड़ा सा बैठने से तसल्ली से महसूस हुई है। हाँ। चलिए बहुत शानदार। So introduction of right to education from 6 to 14 as a fundamental right under article 19A, ये लॉन्च किया गया था, इसको स्टार्ट किया गया था और बहुत ही इंपॉर्टेंट है बेटा। ऐसे सवाल आएंगे जब आपसे बात करेंगे, इससे आपके बारे में जब भी सवाल पूछे जाएंगे तो इस तरीके के क्वेश्चंस आपसे पूछे जा सकते हैं, तो ध्यान रखिएगा भैया, ठीक है। चलिए अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं बेटा। Who headed the first law commission which drafted the Indian Penal Code in 1860? ऐसे पूछा जाएगा। मुझे लगा आज ही क्लास 2 बजे तक है। <laughs> नहीं बेटा, कल है, कल बड़ी marathon है और उस marathon में से आप मान के चलिएगा आपके एग्जाम में 10-12 क्वेश्चन पक्के हैं, 10-12 क्वेश्चन आपके पक्के हैं उसमें से। चलिए क्विकली गाइस, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, वेरी गुड यार, वेरी गुड यार। बेटा कोई हनी सर के ग्रुप में डाल दीजिए यार, बच्चा अभी तक वहां से आया ही नहीं है अपने पास। 300 पार नहीं हो पाए हम आज भी हैं। कब करेंगे ये वाली सरकार? अब की बार 300 पार, 350 पार, 400 पार, कब होगा ये? चलिए क्विकली गाइस एंड गर्ल्स, चलिए चलिए हनी सर के यहाँ पे भी डाल दिया है बेटा। कल 3 घंटे की क्लास होने वाली है, कल 3 घंटे की। बहुत ही बढ़िया, लॉर्ड मैकॉली जो है करेक्ट आंसर है, ऑलमोस्ट बच्चे का यहाँ पे करेक्ट आंसर है। अगला सवाल, who presided over a joint sitting of lower and upper house of the parliament? Who presides over? Sir अब की बार 400 पार सर। चलिए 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 quickly quickly guys and girls everybody.
चलिए, उफ, ओ माय गॉड, थोड़ा सा यार पानी और देना। चलिए quickly, so speaker of Lok Sabha, बहुत ही बढ़िया भैया, लाइन से आंसर आ रहा है, थोड़ा क्विकली चलेंगे भैया। The vice president of India is ex officio chairperson of which post? Quickly, एकदम स्पीड के अंदर भैया। भैया vice president ex officio officer और कहां के होते हैं, कहां के होते हैं भैया? चलिए बहुत ही बढ़िया, कॉम्प्ट्रोलर के होते हैं, फाइनेंस सेक्रेटरी होते हैं, चेयरपर्सन ऑफ राज्यसभा होते हैं भैया, चेयरपर्सन ऑफ राज्यसभा होते हैं। C is your correct answer, बहुत ही बेहतरीन, शाबाश। चलिए अगला सवाल, what does article one of the constitution of India state? जो आर्टिकल वन है हमारे संविधान का, वो क्या कहता है, क्या कहता है? चलिए, यस, राज्यसभा के चेयरमैन होते हैं। जो आर्टिकल वन है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का, वो क्या रीड आउट करता है? That freedom of speech, power of the president, India is a republic, name and territory of the union. Quickly guys, quickly quickly everybody. अरे प्रभु उठा ले रे बाबा। चलिए चलिए स्पीड में, बहुत ही बढ़िया। देखिए name and territory of the union जो है ये बताता है हमारा article one, and India is, India is Bharat. ये कौन सा आर्टिकल बोलता है भैया? क्विकली कमेंट बॉक्स में लिख डालिएगा क्विकली। चलिए, the right to vote is a, जो राइट टू वोट है वो क्या, किस तरीके का राइट है, किस प्रकार का राइट है ये? चलिए राइट टू वोट, हे प्रभु सर को अभी दो सौ साल तक मत उठाइएगा। <laughs> अरे नहीं यार, इतना नहीं जीना यार, I want to live only till age of seventy five, इससे ज्यादा नहीं हो पाएगा भाई, हमसे ना हो पाएगा। चलिए बहुत बेहतरीन। कोई एक बच्चा है जो बताएगा कि फर्स्ट नंबर कौन आया था? कोई है जो बताएगा फर्स्ट नंबर कौन आया था? चलिए, राइट टू वोट क्या है?
चलिए क्विकली, बहुत बढ़िया। राइट टू वोट हमारा एक कॉन्स्टिट्यूशनल राइट है बेटा। क्या है बेटा? एक कॉन्स्टिट्यूशनल राइट है जो कि हमारे को संविधान प्रोवाइड करता है कि आपको वोट देने से कोई नहीं रोक सकता। चलिए, so A is your correct answer. अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं। The preamble to the Indian constitution describes India as, जो हमारा प्रेम्बल है वो क्या डिस्क्राइब करता है इंडिया को? वो क्या कहता है कि भारत क्या है? सोने की चिड़िया है भारत? क्या भारत सोने की चिड़िया है? चलिए चलिए बेटा, आ, सर स्टडिंग कौन राइट है, कौन राइट है फंडामेंटल? बेटा समझा नहीं मैं, आप क्या सवाल पूछे मैं समझा ही नहीं बात आपकी। चलिए, हमारा संविधान क्या कहता है? यूनियन ऑफ स्टेट्स नहीं, सेकुलर डेमोक्रेटिक कैपिटलिस्ट नहीं, as Bharat sovereign socialist secular democratic republic. ये सवाल तो किसी का गलत हो भी नहीं सकता था। चलिए अगला सवाल, next question. Till date there have been how many amendments to the Indian constitution? अभी तक कितने कॉन्स्टिट्यूशन में अमेंडमेंट हो चुके हैं? अगर इसमें से कोई भी ऑप्शन सही नहीं है तो प्लीज अपना ऑप्शन खुद लिखिएगा, अपना ऑप्शन खुद लिखिएगा। कोई जरूरी नहीं है कि ऑप्शन सारे सही हो, कई बार गड़बड़ होता है ऐसा। इसे कहते हैं, इसे कहते हैं फ्री पॉकेट का मार्क्स, इसे कहते हैं फ्री का मार्क्स, है ना। आप जो भी आंसर देंगे वही करेक्ट है, लेकिन मुझे ए बी सी डी में नहीं चाहिए, मुझे करेक्ट आंसर चाहिए इसका। एवरीबॉडी क्विकली, बहुत बढ़िया। करेक्ट आंसर क्या होगा बेटा? 106 अमेंडमेंट जो हैं वो हमारे संविधान के अंदर हो चुके हैं। कितने हो चुके हैं? 106 अमेंडमेंट। चलिए ये बताइए कि बेटा 106वां अमेंडमेंट कौन सा था? Which was the 106 amendment? 106वां अमेंडमेंट था कौन सा? Which amendment was 106 amendment? Quickly everybody. बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत ही शानदार। विमेन रिजर्वेशन, कौन सा बेटा? विमेन रिजर्वेशन, ठीक है भाई। इसके तहत 33% सीट्स जो हैं अब अवेलेबल हो जाएंगी कहां पे बेटा? लोकसभा के अंदर एंड स्टेट लेजिस्लेटिव के अंदर, ठीक है। एक बहुत इंपॉर्टेंट बात है यहां पे बेटा, राज्यसभा में नहीं होंगी, राज्यसभा में नहीं होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। What changes did the 42nd amendment to the constitution made to the preamble? जो 42वां अमेंडमेंट जिसको आप कहते हो मिनी कॉन्स्टिट्यूशन, वो क्या बदलाव लेकर आया? सवाल आपके सामने ये रहा।
चलिए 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 क्विकली, नहीं only not Lok Sabha, state legislative में भी बेटा। फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट क्या लेके आया? Substituted the word sovereign democratic republic with the word sovereign socialist secular democratic and republic, या फिर added the word democratic to the preamble, या फिर वर्ड जस्टिस, या फिर कॉन्स्टिट्यूशन। क्या किया गया? चलिए ये भी सवाल गलत नहीं हो सकता, बड़ा ही सिंपल है लेकिन थोड़ा सा ट्विस्ट किया गया है। बहुत ही बढ़िया, A is your correct answer. जो हमारा सॉवरेन डेमोक्रेटिक और रिपब्लिक था, ये मैंने समझाया भी आपको कि सॉवरेन, सॉवरेन के बाद में सोशलिस्ट आना और उसके बाद सेकुलर आना और उसके बाद डेमोक्रेटिक और रिपब्लिक आना, इसके पीछे का रीजन क्या था? इसके पीछे का रीजन था यूएसएसआर। उस समय का यूएसएसआर जिसके साथ हमारे रिलेशन थे, उसी के लिए जो है ये बदलाव हमको देखने को मिला था। चलिए अगला सवाल बेटा, next question, which of this is not a constitutional post? इसमें से कौन सी कॉन्स्टिट्यूशनल पोस्ट नहीं है? ठीक है, अब कॉन्स्टिट्यूशनल पोस्ट का मतलब जो एक कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी के द्वारा नहीं गठित की जाती, समझ में आया? कोई भी स्टैट्यूटरी अथॉरिटी के अंदर जो भी अगर गठित होगा तो उसे आप क्या कहेंगे? कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी वो नहीं कहलाएगा। ठीक है बच्चा लोग, चलिए चलिए देखिए, चीफ इलेक्शन कमीशन, बिल्कुल हमारा इलेक्शन कमीशन जो है ये संवैधानिक पद है, ठीक है, so it is not. Controller general बिल्कुल हमारा संवैधानिक पद है। वाइस प्रेसिडेंट संवैधानिक पद है। Finance secretary is not a संवैधानिक पदक। अगर आप मेरे तरीके से ही नहीं, अगर आप एलिमिनेशन मेथड से भी जाओगे तो तुरंत इसको सॉल्व कर जाओगे। ठीक है बेटा, करेक्ट आंसर क्या होगा? C would be your correct answer. चलिए बेटा अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं। उससे पहले आपको बता दूं कि ये उन सभी बच्चों के लिए है जो CLAT की तैयारी कर रहे हैं। आइकॉनिक बैच खरीद सकते हैं आप, अपनी जिंदगी भर का जो है लोड सबसे बड़ा एनएलयू जाने का आप छोड़ सकते हैं मेरे ऊपर। विजय फाइव कोड है बेटा, V I J A Y numericals five, और इसे आप अवेल कर सकते हैं। लेकिन जो बच्चा CUET दे रहा है, mhcet दे रहा है, उस बच्चे के लिए पंद्रह का ये पैकेज आया है। और साथ के साथ आज एक नया अंतिम पड़ाव के नाम से जो है हमारा वो आ रहा है, आ, क्या बोलते हैं आपको, मॉक टेस्ट का। पांच मॉक टेस्ट हैं। कितने हैं बेटा? पांच मॉक टेस्ट हैं इसके अंदर। और पांच मॉक टेस्ट के साथ में आपको थाउजेंड जी के क्वेश्चंस का मेरा कंसोलिडेटेड एक पीडीएफ मिलने वाला है और टू हंड्रेड current affairs का भी एक आपको कंसोलिडेटेड पीडीएफ मिल जाएगा। ठीक है, आज ही परचेज कर लीजिए। और पांच इसमें मॉक मिल जाएंगे। ये सब कुछ आपको मात्र नाइन हंड्रेड नाइंटी नाइन में मिलेगा अगर आप कोड यूज करते हैं विजय फाइव। ठीक है, आपकी प्रैक्टिस भी हो जाएगी, तैयारी करने के लिए क्वेश्चंस भी हो जाएंगे, सब कुछ आपको मिल जाएगा ओनली एंड ओनली नाइन हंड्रेड नाइंटी नाइन के अंदर। ठीक है, चलिए, और ये है one of the biggest event. कल एक भी बच्चा अगर मिस कर गया तो बेटा फिर एग्जाम के अंदर ये धोखा जो है ये अपने आप को कहिएगा कि शायद उस दिन रह जाते क्लास में तो हम आ जाते तो अच्छा रहता, लेकिन बेटा फिर उसके बाद मिस कर गए तो कर गए। इसमें मैं आपका कंप्लीट वन ईयर कितना भी बैकलॉग रहा हो, कहीं भी किसी भी दूसरे को बेसिकली आपको तैयारी करने के लिए कहीं जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। One of the best questions मैं आपको यहां पे दे दूंगा। 365 क्वेश्चंस की marathon होने वाली है। प्लीज कल संडे है और संडे को सुबह 10 बजे शार्पली 10 ए एम। और इस वीडियो को ऑलरेडी हमारा यूट्यूब पे आ चुका है, जाके एक बार जो है लाइक बटन दबा के बता जरूर दीजिएगा कि आप मेरे साथ हैं। और ये सारे के सारे पीडीएफ कहां मिलेंगे, क्योंकि पीडीएफ के बिना देखिए ये क्लास लेना और सब कुछ व्यर्थ हो जाता है। आप मेरा पीडीएफ जो है वो ऐसा पीडीएफ है जिसको आप प्रिंट आउट भी ले सकते हैं। ये सब आपको अवेलेबल होगा बेटा डीएनए बाई वीके पे। चलिए अगला सवाल आपके स्क्रीन के ऊपर ये रहा। The electoral college for the election of the president of India constitutes. जो इलेक्टोरल कॉलेज होता है जो कि बेसिकली इलेक्शन ऑफ प्रेसिडेंट के लिए किया जाता है, वो क्या होता है? सर डीयूएलएलबी में लीगल आता है क्या सर? बेटा तभी तो पढ़ा रहे हैं, तभी तो पढ़ा रहे हैं मेरे लाल, वरना क्यों पढ़ाते भाई। चलिए आज एक दर पढ़िएगा जरूर, इज्जत से पढ़िएगा, उसके बाद आंसर दीजिएगा। उफ। चलिए क्विकली, चलिए मतलब कौन कौन मिलके जो है प्रेसिडेंट साहब के इलेक्शन के अंदर जो है इलेक्टोरल कॉलेज बनाते हैं? Members of the Lok Sabha and Rajya Sabha, okay, members of the Lok Sabha, members of the Lok Sabha, Rajya Sabha and Legislative Assembly of the states including National Capital Territory of Delhi and the Union Territory of Pondicherry. नहीं भैया। So elected members of the Lok Sabha, Rajya Sabha and Legislative Assembly of the states including National Capital of Delhi and Union Territory of the nation. बिल्कुल करेक्ट है बेटा, दैट इज इलेक्टेड मेंबर्स का ही सिर्फ यहां पे चुनाव करने का मौका मिलता है, ठीक है। सो सो करेक्ट आंसर नहीं बेटा, देखिए यही तो है, यहां पे मेंबर्स है बेटा, यहां पे मेंबर्स ऑफ लोकसभा है और यहां पे इलेक्टेड मेंबर्स है बेटा। यही फर्क था, छोटा सा फर्क था, यहीं पे फंस गया बच्चा, यहीं से गड़बड़ा गया है पूरा गाड़ी, यहीं से पलटी मार गया, ठीक है। So elected members is very important, ठीक है। So the correct answer would be your D. चलिए अगले सवाल की तरफ आते हैं और अगला सवाल आपके स्क्रीन के ऊपर ये रहा। How can a chief justice of India be removed? कैसे रिमूव किया जा सकते हैं chief justice of India? Yes, बहुत बढ़िया। एक्स प्लेस कह रहे हैं कि मैं सर डिफरेंस ढूंढ रहा था। यस, नॉमिनेटेड नहीं होते बेटा, इलेक्टेड मेंबर्स ही इसके अंदर चुनाव के अंदर वोट कर सकते हैं। यही एक छोटा सा डिफरेंस था जिसने फंसा दिया।
चलिए quickly guys and girls everybody, phone discharge हो गया है। चलिए चलिए बहुत बढ़िया। यार ये ऐड की समस्या का समाधान कुछ नहीं हो रहा है मेरे पास। चलिए बहुत बढ़िया, मैंने आपको बताया था इंपीचमेंट के द्वारा, जो कि आपको पता है special majority of two third in both the houses, उसके बाद ही आप जो है इनको रिमूव कर सकते हैं, ऐसे आप रिमूव नहीं कर सकते। चलिए, who was India's first law minister? India के पहले लॉ मिनिस्टर कौन थे? चलिए क्विकली, गलती मत कर देना यार, मेरी इज्जत के फलूदे हो जाएंगे अगर ये सवाल गलत हो गया तो। चलिए, how many people are live right now? Let me check. Oh, we are 256 and how many of you have liked this session? कितने बच्चों ने सेशन को लाइक कर दिया भाई? अगर कोई रह गया हो तो देखिए इस सिर्फ मेहनत के लिए ही लाइक कर दीजिएगा, बाकी तो आप लोगों से प्यार मिल जाता है, वही बहुत है। आप मेरे साथ लाइव बैठते हैं, दैट्स मोर देन इनफ। चलिए बहुत ही बढ़िया। डॉक्टर अंबेडकर साहब कौन थे बेटा? डॉक्टर अंबेडकर साहब। सर हम फर्स्ट, हम फर्स्ट, क्या बात है, बहुत ही बढ़िया, शानदार, जानदार, जबरदस्त। चलिए अगला सवाल बेटा, next question, in which case did the Supreme Court propounded the basic structure of doctrine? Basic structure of doctrine कहां से आया? साढ़े तीन सौ लाइक हो रहा है, लेट मी चेक। साढ़े तीन सौ तो नहीं दिखा मुझे यार, थ्री फोर्टी एट था, थ्री सिक्सटी वन हुआ है। अच्छा वाह, मतलब प्यार तो करते हैं आप मुझसे, हैं, प्यार तो करते हैं, बहुत ही बढ़िया बेटा। केशवानंद भारती साहब का जो केस हुआ था, इस केस के बाद में जो है हमें बेसिक स्ट्रक्चर ऑफ डॉक्ट्रिन आया था कि बेसिक स्ट्रक्चर ऑफ डॉक्ट्रिन जो है एक डॉक्ट्रिन है जो कि सुप्रीम कोर्ट के द्वारा जो है, अ, रखी गई, जिसके द्वारा ये कहा जाता है कि आप कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर सब कुछ बदलाव कर सकते हैं, लेकिन बेसिक स्ट्रक्चर के अंदर आप बदलाव नहीं कर सकते, जो हमारा ढांचा है उसके अंदर। चलिए बहुत शानदार, A is your correct answer. अगला सवाल, a minimum of how many जजेस of Supreme Court sit in a constitutional law bench? जो एक संवैधानिक बेंच जो बनाई जाती है, कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच, उसमें मिनिमम कितने जजेस होने ही चाहिए? मिनिमम है ना, मिनिमम। अरे यार क्या बात कर रहे हो, दस? तुम मेरे से पढ़े हो क्या? पहली बात तो, पहली बात तो बेटा, पहली बात तो बेटा ये तो ऐसे आउट हो जाता है कि इवन नंबर में नहीं होती है, ठीक है, इसके बाद में दो भी आउट हो जाता है, ये भी इवन नंबर में है, है ना, तो बच जाता है आपके पास पांच और सात। करेक्ट आंसर होगा आपका पांच। दैट मीन्स मिनिमम पांच लोग होने चाहिए कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच को गठित करने के लिए, ठीक है, ओके। चलिए अगला सवाल आपके सामने स्क्रीन के ऊपर ये रहा। What is the Magna Carta? Magna Carta क्या होता है? सर जी अड्डा पर निकिता मैम की भी marathon हो रही है Legal Awareness की। क्या बात कर रहे हो भाई, ये तो कंपटीशन हो गया भाई। एक सेकंड जरा देख ले भाई, ओपन कंपटीशन। ओहो हो हो, तभी हम सोचें कि बच्चा अचानक से गायब कैसे हुआ है। <laughs> अच्छा अच्छा, बिल्कुल मैडम भी ले रही हैं भाई, मैडम भी ले रही हैं Legal Awareness, मैडम भी ले रही हैं। बिल्कुल करेक्ट कह रहे हैं आपकी मैडम भी जो है Legal Awareness की ही marathon ले रही हैं। ये गलत हुआ यार, जाइए अपने दोस्तों को बुला के लाइए, जाइए जाइए और बुला के लाइए। चलिए बहुत ही बढ़िया। So the first English legal charter relating to the fundamental rights of the citizen, it was Magna Carta. क्या था मैग्ना कार्टा बेटा? It was the sir Sunday को भी जीके है दस बजे, बताइए। अब देखिए हमें उससे कोई फर्क नहीं पड़ता यार, I don't care about it, ठीक है, I don't care about it. मेरा काम है कि आप लोगों तक one of the best content पहुंचाना। किसी को अगर चाहिए होगा तो वो पहुंचेगा ही। दस बजे मतलब दस बजे, दस बजे मतलब दस बजे। चलिए अगला सवाल, which is the biggest parliamentary constituency with the largest electorate after the delimitation? अब देखिए डिलिमिटेशन जो है बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि दो हज़ार, दो हज़ार छब्बीस के अंदर हमको देखने को मिलेगा डिलिमिटेशन। यहाँ पे कॉन्स्टिट्यूएंसीज बदलेंगी, कॉन्स्टिट्यूशंस जो आगे बढ़ जाएंगी। तो बोलना चाहिए बट मैम की एनर्जी बहुत डाउन रहती है, रहती है, पढ़ने में मजा नहीं आता उनसे। ओके नहीं यार, एनर्जी बहुत इंपॉर्टेंट होता है, एनर्जी शुरू से आखिरी तक होना भी बहुत इंपॉर्टेंट होता है, है ना? जान ला देंगे सर जी, आज Legal Awareness की बारिश हो रही है। <laughs> चलिए बहुत बढ़िया। चलिए बेटा, so which is the biggest parliamentary constituency की बात हो रही है बेटा, कंस्टिट्यूएंसी की बात हो रही है। सो क्या ये आउटर दिल्ली है, उन्नाव है, ठाणे है या चेन्नई है? करेक्ट आंसर क्या है बेटा आपका? उन्नाव, जो कि सबसे बड़ी कॉन्स्टिट्यूएंसी है, पार्लियामेंट्री कॉन्स्टिट्यूएंसी, ठीक है। सो मेरी बेइज्जती कर देती है। <laughs> Correct answer is your B. चलिए, where does the vice president of India live? जो वाइस प्रेसिडेंट है वो कहां पर लिव करते हैं, कहां रहते हैं, घर क्या है उनका, घर का नाम? मेरे पास मैसेज आया था क्लास के लिए दोस्त का, बट अपन इधर ही रहेगा। अच्छा, इसे कहते हैं, इसे कहते हैं, एक वो कहते हैं ना कि लॉयल्टी, है ना, और उस लॉयल्टी के लिए ही मैं इतनी मेहनत करता हूं। मैं आपको लिटरली बता रहा हूं guys and girls, I believe in this loyalty यार, and you people are one of those people जिसके कारण से मुझे खुद हिम्मत बनती है यार।
है ना। मुझे खुद हिम्मत आती है आप लोगों को देख के यार। अरे बिल्कुल होना चाहिए यार, healthy competition is always a part of it. चलिए चलिए क्विकली क्विकली एवरीबॉडी, राष्ट्रपति भवन, अरे कैसी बात कर रहे हो यार, कैसी बात कर रहे हो यार। राष्ट्रपति भवन के अंदर फिर राष्ट्रपति जी कहां रहेंगे? राष्ट्रपति जी मौलाना आजाद रोड पे रहेंगे, बंगलो नंबर छह में। बंगलो नंबर छह के अंदर रहते हैं हमारे कौन? हमारे वाइस प्रेसिडेंट साहब मौलाना आजाद रोड के ऊपर। ठीक है बेटा, correct answer is your Maulana Azad. चलिए आगे बढ़ते हैं बेटा। Who is the current Chief Justice of India International Court, uh, no sorry, Chief Justice of the International Court of Justice? International Court of Justice के अभी चीफ जस्टिस कौन है? आईसीजे के। चलिए क्विकली क्विकली, चलिए चलिए चलिए, Who is the current Chief Justice of International Court of Justice? Sir ये तो करंट अफेयर हो गया। हाँ ये करंट अफेयर हो गया। और ना ही नागेंद्र सिंह साहब हैं, ना ही हिसाब साहब हैं, ना ही डेम साहब हैं और ना ही जोस साहब हैं। क्विकली बताइए, लेबनान से अभी ताजा ताजा अपॉइंटमेंट हुआ है, कहां से हुआ है? लेबनान से। करंट अफेयर के अंदर आपको पढ़ाया था मैंने। कितने लोग हैं जिनको याद है? क्विकली नाम बताइए भैया, क्विकली नाम बताइए, बताइए। Who is the current Chief Justice of International Court of Justice? नहीं भैया, लड़के नहीं थी, नवाब साहब। कौन है बेटा? आईसीजे भाई, इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस, नवाब साहब। ठीक है, so he is the right now, he is the नवाब है कोई, देखिए नवाब है, क्या बात है, नवाब साहब। चलिए अगला सवाल की तरफ बढ़ते हैं। Next question, who was the first female high court जज इन इंडिया? पहली फीमेल हाई कोर्ट जज कौन थी? संकेत छवन जी, सर मैंने ली है वहां पे जीके जीएस की क्लास, एकदम बकवास है। अरे ऐसे नहीं बोलते यार, वो भी बेचारे मेहनत करते होंगे। इट इज जस्ट दैट इतना देखिए, uh, कोशिश सबको करनी चाहिए। हो सकता है उनकी क्लास से किसी को फायदा पहुंच जाए, मेरी क्लास से किसी को फायदा पहुंच जाए। And energy is very important है ना, कितना एनर्जी आप उसमें रख पाते हैं। ठीक है, चलिए quickly guys and girls everybody, who was the first female जज ऑफ ए हाई कोर्ट? बेटा बफर कर रहा है क्या? एनीबडी जिसको बफर लग रहा है? एनीबडी हु फील्स लाइक कि बफरिंग? नहीं ना?
चलिए चलिए, बहुत बढ़िया। So who is the first female? So justice Leela Seth साहब जो है वो पहली you know high court जज, फीमेल हाई कोर्ट जज रही हैं। और यहीं से अडवा केस क्लास लेके फंस गए हम। अरे कोई बात नहीं, अब फंसा, अब उस फसान में से निकाल दिए ना बेटा, आपको निकाल दिए ना। चलिए अगला सवाल आपके स्क्रीन के ऊपर ये रहा। Who is the chairman of Planning Commission of India? Who is the chairman of Planning Commission of India? Quickly. बिल्कुल बहुत जबरदस्त, शाबाश, हिमाचल प्रदेश, क्या बात है मेरे शेर। जिसने शुरू, जिसने शुरू से, जिसने शुरू से पढ़ते हैं वही अच्छे लगते हैं, न्यू टीचर सूट नहीं करता है। हाँ, ये भी फर्क पड़ता है, ये भी फर्क पड़ जाता है। क्या आपको फर्क पड़ता है? Who is लीलास? बेटा अभी तो बताया हिमाचल प्रदेश। चलिए चलिए क्विकली क्विकली क्विकली। ये बात, ये बात प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया कौन होते हैं? ये एक्स ऑफिशियो होते हैं बेटा। कौन होते हैं बेटा? Ex officio. प्लानिंग कमीशन का मतलब बेटा नीति आयोग। क्या बेटा? नीति आयोग। ठीक है बच्चा, चलिए अगले सवाल की तरफ आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के ऊपर ये रहा। Which of these has been held by Supreme Court to not being a government organization? इसमें से कौन सी गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन नहीं है बेटा? किसके, आ, किसके टूथपेस्ट में नमक है, ये सब हमारा सवाल कोई नहीं पूछेगा। चलिए 2022 से पढ़ रहे हैं आप, क्या बात है भाई।
चलिए भैया क्विकली एवरीबॉडी, कौन सा है? सर बच्चों में इतनी एनर्जी है कि मेरा फोन हीट हो गया। <laughs> ओ माय गॉड यार, देखो तबियत तो ऐसी बात है कि ये तो चलती रहेगी, इसका तो कोई फर्क पड़ेगा ही नहीं इसमें तो, ठीक है। चलिए, securities and exchange board of India SEBI, देखिए जितने भी आपके स्टॉक एक्सचेंजेस जो होते हैं, सिक्योरिटीज होते हैं, उसको डील करता है ये। सो बीसीसीआई, देखिए बीसीसीआई जो है बेटा ये एक प्राइवेट बॉडी है। मैं आपको इसीलिए मैंने एक बार पहले भी बात हुई थी कि क्रिकेट जो है, क्रिकेट जो है उसकी हमारी कोई नेशनल टीम नहीं है। आपको मालूम है क्या भैया, हिंदुस्तान की कोई क्रिकेट की टीम नहीं है, right? It is not governed by government of India, BCCI is a private authority. चलिए अगला सवाल आपके स्क्रीन के ऊपर ये रहा। In which case did the largest bench of 13 जजेस ऑफ सुप्रीम कोर्ट सिट? 13 जजेस की सीटिंग किस केस में हुई थी? यस सर, है ना, क्रिकेट की हमारी जो है ये जो टीम है ये प्राइवेट है भैया, आप इसके साथ इतनी भावनाओं के साथ चिपक मत जाया करिए। चलिए, सबसे बड़ी बेंच आपको कौन से केस में देखने को मिली थी? चलिए let us know about it quickly. And those who are new to this session, आप सभी को इंफॉर्म कर दूं, कल सुबह बेटा 10 बजे हमारी एक बहुत इंपॉर्टेंट current affairs की marathon है, प्लीज मिस मत कर दीजिएगा किसी भी हालत में। अगर कर दिया तो बेटा एकदम आप समझ लीजिएगा गड़बड़ हो जाएगा मामला, गड़बड़ हो जाएगा, गड़बड़। चलिए बहुत ही बढ़िया, सबसे बड़ी बेंच हमको देखने को मिली Kesavananda Bharati versus Union of India, ठीक है भाई, ओके, जहां से आपने मिनी कॉन्स्टिट्यूशन से लेके सारा बदलाव, डॉक्ट्रिन सब यहीं पे देख लिया। द ओनली जज of Supreme Court to have been elevated directly to the post from being a lawyer. सीधा लॉयर से सुप्रीम कोर्ट के जज बनाए गए, कौन से वो वकील हैं? चलिए, कौन से वो वकील हैं जिनको डायरेक्टली, डायरेक्टली जो है सुप्रीम कोर्ट का जज बनाया गया था बीइंग ए लॉयर? चलिए क्विकली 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 भैया, चलिए चलिए, बहुत बढ़िया, स्पीड में आंसर आएगा यार, क्या बात है, क्या बात है। लेट मी सी, सबसे पहले कौन आया भाई? सबसे पहले नहीं नहीं भाई गड़बड़ हो गया सर, मैम की marathon में बस 180 लाइक्स हैं। अरे यार ऐसा कोई बात नहीं भाई, कोई बात नहीं यार, इट्स ओके, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता यार। चलिए कम ऑन कम ऑन, चलिए, सो जस्ट जस्टिस संतोष हेगड़े साहब जो कि पहले हमारे क्या रहे हुए हैं, आ, ये बेसिकली अटॉर्नी जनरल भी रहे हुए हैं, ठीक है। इन्हें बेसिकली लॉयर से सीधा जो है सुप्रीम कोर्ट अपॉइंट किया गया था एज ए जज। चलिए आगे बढ़ते हैं। When was the Indian Contract Act enacted? अरे बाबा रे, आज तो ये तो पढ़ा ही दिए हम, इसको तो गलत नहीं कर सकते हैं ना। चलिए आज की आज की शाम, आज की सुबह का ये आखिरी सवाल है और इसके बाद जो है इसको हम बेसिकली कंटिन्यू करेंगे कल। कल इसके कुछ सवाल बच गए हैं, उन्हें हम कल कंटिन्यू करेंगे, बिकॉज आज की क्लास जो है अब थोड़ा सा जो है यार हिम्मत बरकरार रखने में दर्द हो रहा है, थोड़ा सा हिम्मत कमजोर हो रहा है। सर मैं वैलिड कॉन्ट्रैक्ट वाली खुशी, कौन सी खुशी? वैलिड कॉन्ट्रैक्ट वाली, इनवैलिड वाली कौन सी थी? वैलिड वाली खुशी, मेरा फोन हैंग हुआ तो मैं मम्मा के फोन से आ गई। अच्छा क्या बात है, ये वैलिड कॉन्ट्रैक्ट वाली खुशी जो है ये अर्चना बन के आई हैं। सर लॉयर तो, सर लॉयर तो बार काउंसिल में नहीं होते पर जज कैसे? बेटा लॉयर जो है सर बेसिकली जब आप किसी बार काउंसिल से रजिस्टर हो जाते हैं उसके बाद आप जो है क्या बन जाते हैं, आप एक एडवोकेट बन जाते हैं, ठीक है। So first of all you are a lawyer only, है ना। लॉयर के बाद ही आप एडवोकेट बनते हैं और उसके बाद ही आप जो है टर्न अप करके जो है और आज यहाँ पे एक जज बन पाते होंगे, ठीक है। सो इतना टर्मिनोलॉजी के साथ चिपक के जाने की जरूरत नहीं है, ठीक है। ओके, सो ये हमने जब स्टार्ट किया था सेशन उसी टाइम दिखाया था आपको कॉन्ट्रैक्ट एक्ट जो है हमारा 1872 में इनेक्ट हुआ था। चलिए भैया एक महत्वपूर्ण आप लोगों के लिए हिदायत, और वो क्या है, अपना गूगल खोलिएगा और गूगल के अंदर जो है बेटा यूट्यूब खोलिएगा, और यूट्यूब जब खोलेंगे ना बेटा तो यूट्यूब के अंदर आपको लाइव सेक्शन में जाइएगा। जैसे ही आप लाइव सेक्शन में जाएंगे Unacademy CLAT and other law entrance के, तो यहां पे आपको ये अपकमिंग वीडियो दिखाई देगा जो कि ये कल आ रहा है। यहां पे 212 लाइक्स हैं, क्या हम इसको 300 आज पार कर देंगे? क्या ये लाइक सेक्शन 300 पार हो जाएगा? अगर ये हो गया ना 300 पार, तो मैं आपको सच बता रहा हूं इतना जबरदस्त सेशन कल होने वाला है ना, जान लगा देंगे पूरी ताकत के साथ में, ठीक है। और if you want to buy, ये रहा आपका जीत, जो कि आपके 15 मोस्ट इंपॉर्टेंट you know जो कि आप ये टेस्ट सीरीज को परचेज कर सकते हैं। और इसको टेस्ट सीरीज को परचेज करने के लिए आप रेफरल कोड जो है बेटा बहुत आसान है, V I J A Y Vijay and five, बस इतना लगाइए, जादू देखिएगा। अभी 3500 का आपको तीन हजार चार सौ में मिल जाएगा, ठीक है भैया।
सर क्लास कल दो पार्ट में लेना, ज्यादा लोड मत दे लेना। हाँ कोशिश करेंगे कि आ, कल जो है शार्पली दस बजे, दस बजे मतलब दस बजे। थैंक यू सो मच, अलविदा करता हूं आप लोगों के साथ में इसी के साथ। जय हिंद, जय Bharat, bye bye, take care, love you all, see you tomorrow.